दोस्तों स्वागत है आपका examclix के ऑनलाइन पोर्टल में। आशा करता हूँ आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और अपने आने वाले एग्जाम्स यानी कि rrb ntpc और ग्रुप डी की तैयारी में अच्छे से जुट गए होंगे। आपके पास बहुत ही कम समय बचा हुआ है, तो आज हम आपकी उसी तैयारी के क्रम में लेकर आए हैं आरआरबी के प्रीवियस ईयर पेपर्स के 200 gk के क्वेश्चंस जो आपके पिछली परीक्षाओं में पूछे गए थे, जो रेलवे ने कंडक्ट कराई थी। ये वीडियो है जो हमारे चैनल पर पिछले पाँच वीडियो आए थे rrb ntpc के प्रीवियस ईयर के पेपर, उनका कॉम्पिलेशन है, जिनमें हमने अच्छे से समझा था कि रेलवे में किस तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ये जो क्वेश्चंस हैं वो आपकी rrb ntpc के पेपर के समझ को बढ़ाएंगे। इन क्वेश्चंस को करके आपको पता चलेगा कि रेलवे में किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कौन से क्वेश्चन सिंपल होते हैं, कौन से टफ क्वेश्चन होते हैं और कौन से ऐसे क्वेश्चन होते हैं जिन पर हमें अपना टाइम वेस्ट नहीं करना चाहिए। और अगर आपने इसकी तैयारी पहले से कर रखी है तो इसको आप एज ए टेस्ट भी ले सकते हैं। बताइए आपके 200 में से कितने क्वेश्चन सही हुए हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि हमारे चैनल पर सामान्य अध्ययन के फाइनेस्ट 1000 क्वेश्चन की सीरीज चल रही है, जिसमें मैं जितने भी क्वेश्चंस होते हैं आपके gk के, उनको विद एक्सप्लेनेशन कवर करता हूं। उसके जितने भी ऑप्शन होते हैं, इसके सात से आठ वीडियो हमारे चैनल पर अपलोड हो चुके हैं और बाकी जो वीडियो हैं वो धीरे धीरे करके आपको मिल जाएंगे। तो आप इस सीरीज को देखिए, इससे आपको बहुत लाभ होगा। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं रेलवे के एग्जाम के पैटर्न को, कि इसमें कितने क्वेश्चन किस सब्जेक्ट से आते हैं। इसमें आपके दो स्टेज में पेपर होगा। पहला स्टेज जो होगा सी बी टी वन, उसमें जो आपके क्वेश्चंस होंगे फोर्टी क्वेश्चंस होंगे जनरल अवेयरनेस के, यानी कि सामान्य अध्ययन के, थर्टी होंगे आपके मैथमेटिक्स के और थर्टी क्वेश्चंस होंगे आपके रीजनिंग के। टोटल आपके सौ क्वेश्चन पूछे जाएंगे और इसमें जो आपको टाइम मिलेगा वो नब्बे मिनट का होगा, यानी कि डेढ़ घंटे का। इनमें से हर एक क्वेश्चन एक मार्क का रहेगा। ये टोटल हंड्रेड मार्क का पेपर होगा। और एक चीज़ और देख लीजिए, यहाँ पर ये साफ साफ बताया गया है कि जो सी बी टी वन होगा वो केवल स्क्रीनिंग लेवल का होगा। स्क्रीनिंग से क्या मतलब है? स्क्रीनिंग का मतलब होता है एक क्वालिफाइंग नेचर का होगा। इसके जो मार्क्स होंगे वो आपके सी बी टी टू में नहीं जुड़ेंगे। मतलब सी बी टी टू में आपके जितने मार्क्स होंगे उसके बेस पर तय किया जाएगा कि आपका सिलेक्शन होगा कि नहीं होगा। जबकि जो सी बी टी वन के मार्क्स हैं वो केवल ये तय करेंगे कि आप सी बी टी टू देंगे या नहीं देंगे। और बात करें अगर इस एग्जाम में नेगेटिव मार्किंग की, तो इसमें जो नेगेटिव मार्किंग होगी वो होगी आपकी वन थर्ड की, यानी कि तीन क्वेश्चन गलत होने पर आपका एक सही वाला क्वेश्चन है वो भी आपका चला जाएगा। तो फटाफट हम लोग देखते हैं अब उनतीस मार्च के सेकंड शिफ्ट के पेपर को और समझते हैं कि किस तरीके के gk के क्वेश्चन उस एग्जाम में पूछे गए थे। उसी के बेस पर हमें अपनी आगे की तैयारी को कंटिन्यू करना है। तो अब देखिए यहाँ पर ये आपका पेपर है rrb ntpc का ग्रेजुएट लेवल का, जो आपका उनतीस मार्च दो हज़ार सोलह को सेकंड शिफ्ट में हुआ था। इसमें जो आपके gk के क्वेश्चंस हैं हम केवल उन्हीं को सॉल्व करेंगे। बाकी जो मैथ और रीजनिंग के क्वेश्चंस हैं उनको आप सॉल्व करना चाहते हैं तो इसकी जो पीडीएफ है वो मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर अवेलेबल करा दूंगा। आप वहां से जाकर उसको डाउनलोड करके पूरा पेपर भी सॉल्व कर सकते हैं। तो हम लोग देखते हैं gk के क्वेश्चंस को। इसमें आपका क्वेश्चन पूछा गया था, स्वेज नहर भूमध्य सागर को किस सागर से जोड़ती है?
तो इसका जो राइट आंसर था वो था स्वेज नहर भूमध्य सागर को लाल सागर से जोड़ती है। अब रेलवे के क्वेश्चन करते समय आपको एक चीज़ और ध्यान रखनी है कि इसमें जो ऑप्शंस होते हैं वो एक क्रम में नहीं दिए रहते हैं। क्रम का क्या मतलब? जैसे कि देखिए यहाँ पर ऑप्शन तो है आपका बी वाला सही, आप आंख बंद करके अगर इसका दूसरा वाला टिक करेंगे तो आपका तुरंत गलत हो जाएगा, क्योंकि यहाँ दूसरे पे दिया गया है डी। तो रेलवे आपका टाइम वेस्ट करने के लिए बड़ी चालाकी से इन ऑप्शंस को बदल देती है, जिससे आपका जो ध्यान है वो भटक जाए और सही क्वेश्चन आते हुए भी आप गलत कर बैठें। तो इस बात को आप बिल्कुल ध्यान रखिए, रेलवे के सारे पेपर्स में लगभग यही होता है ऑनलाइन में। एक चीज़ और देख रहे होंगे आप कि इसमें जो आपके सेक्शंस होते हैं वो डिवाइड नहीं होते हैं। कहीं पे आपको रीजनिंग का क्वेश्चन मिल जाएगा, कहीं पे आपको gk का मिल जाएगा, फिर कहीं मैथ मिल जाएगा। तो इस तरीके से जो क्वेश्चंस हैं वो सफल रहते हैं, आपको सारे क्वेश्चन एक साथ करते हुए चलना पड़ता है। दूसरा क्वेश्चन पूछा गया था आपसे, कामरूप का प्राचीन साम्राज्य किस राज्य में मौजूद था? ऑप्शन है आपके पास राजस्थान, मणिपुर, असम या केरल। तो देखिए असम का जो प्राचीन नाम है वो है आपका कामरूप। तो यही वाला आपका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि बहुत से ऐतिहासिक लेखों में असम को कामरूप के नाम से दर्शाया गया है। मतलब आज जहाँ पर असम है वहाँ किसी समय कामरूप का साम्राज्य हुआ करता था। इसमें भी आप देखिए ऑप्शन इसके आगे पीछे करके दिए गए हैं जिससे आप कंफ्यूज हो सकें। तो इसमें सी वाला कहाँ पर दिया गया है? सी वाला दिया गया है फोर्थ में, तो इसका हो जाएगा फोर्थ सही। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग, शब्द रडार किससे व्युत्पन्न है? मतलब यहाँ पर रडार का फुल फॉर्म बताना है आपको। रेलवे इस तरीके के क्वेश्चन भी पूछ लेता है, रडार का फुल फॉर्म, सोनार का फुल फॉर्म, सिडबी का फुल फॉर्म या नाबार्ड का फुल फॉर्म। इस तरीके खूब क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। तो आप जो मेन मेन फुल फॉर्म है उनको भी एग्जाम से पहले देख के जाइएगा। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर है रेडियो डिटेक्शन एंड रेंजिंग, इसका फुल फॉर्म होता है। इसमें डी वाला ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा। फिर क्वेश्चन है हमारा, 2012 के ग्रीष्म ओलंपिक ने भारत में कितने पदक जीते थे? देखिए ये जो पेपर हुआ था वो हुआ था 29 मार्च 2016 को, जबकि 2016 के जो समर ओलंपिक होने थे रियो डी जेनेरियो में, वो होने थे आपके अगस्त में। पेपर तो ये पहले हो गया, लेकिन रेलवे को क्या करना था, ओलंपिक से एक क्वेश्चन पूछना ही था, तो उन्होंने 2016 का ना पूछ के 2012 का पूछा। तो आप अभी पेपर होने वाला है रेलवे का 28 दिसंबर से, इस बात को आप बिल्कुल ध्यान रखिए कि 2016 के जो आपके मेन मेन फैक्ट्स हैं उसको तो आप याद करके जाइए ही बिल्कुल, क्योंकि वहाँ से एक क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। तो इस क्वेश्चन पे आते हैं हम लोग, 2012 के ग्रीष्म ओलंपिक में भारत ने कितने पदक जीते थे? कितने पदक जीते थे? छः पदक जीते थे, जिसमें आपका एक भी स्वर्ण पदक नहीं था। स्वर्ण पदक थे आपके उसमें जीरो, चार थे सिल्वर और दो थे आपके ब्रॉन्ज मेडल।
और 2016 के रियो डी जेनेरियो में प्रदर्शन इससे भी खराब हो गया भारत का। भारत ने केवल दो ही पदक जीत पाए, जिसमें से एक जीता था सिल्वर और एक जीता था ब्रॉन्ज। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। Times person of the year 2015 किसे घोषित किया गया? टाइम्स पर्सन 2015 का पूछा गया, क्योंकि 2016 का तो उस समय नहीं घोषित किया गया था। आपसे 2019 का पूछा जा सकता है, क्योंकि अभी तक 2020 का डिक्लेयर नहीं हुआ है। ये पूरे वर्ष वर्ष का है ना पर्सन ऑफ the year, इसलिए उसको 2020 के दिसंबर में यानी कि साल के अंत में घोषित किया जाएगा। तो 2019 का कौन है? 2019 के Times person of the year हैं ग्रेटा थनबर्ग, जो कि स्वीडन की एक एनवायरनमेंट एक्टिविस्ट हैं। काफ़ी फेमस भी रही हैं, वो न्यूज़ में भी रहती हैं, काफ़ी पर्यावरण को बचाने के लिए, आप जानते भी उनके बारे में। तो फिलहाल इस क्वेश्चन का राइट आंसर उस समय क्या था? इस क्वेश्चन का राइट आंसर था एंजेला मार्केल, ये जर्मनी की चांसलर थी उस समय। और भी देखिए व्लादिमीर पुतिन हैं, ये भी Times person of the year रह चुके हैं 2007 में, ये रसिया के प्रेसिडेंट हैं। बराक ओबामा भी रह चुके हैं, बराक ओबामा 2012 में Times person of the year रहे थे, ये एक्स प्रेसिडेंट ऑफ अमेरिका हैं। डेविड कैमरून हैं, जो ये तो अभी तक Time person of the year नहीं बने एक भी बार। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर था वो था ए, और ए दिया हुआ है आपका पहले ही ऑप्शन में, तो ये सही हो जाएगा। चलिए अब और क्वेश्चन करते हैं हम लोग। निम्नलिखित में से किससे ग्रीन हाउस प्रभाव बढ़ता है, यानी कि आपको गैस बतानी है जो ग्रीन हाउस इफेक्ट पैदा करती है। तो सीधा सीधा आपको पता है C O two gas green house effect पैदा करती है। बाकी जो ऑप्शंस हैं वो तो गलत ही हो जाएंगे, क्योंकि नाइट्रोजन तो वायुमंडल में पहले ही से मौजूद है अठहत्तर प्रतिशत। अगर ये ग्रीन हाउस इफेक्ट बढ़ाती तब तो बहुत आफत हो जाती, और ऑक्सीजन तो है नहीं, तो इसका पहला वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा डीपीटी वैक्सीन में पी किसे प्रदर्शित करता है, यानी कि संदर्भित करता है, मतलब पी का मतलब क्या है डीपीटी की फुल फॉर्म में। तो डीपीटी का फुल फॉर्म होता है आपका डिप्थीरिया, पर्ट्यूसिस और टिटनेस, यानी कि जब आपको डिप्थीरिया यानी कि आपको ये श्वास नली की एक बीमारी है, और पर्ट्यूसिस यानी कि काली खांसी हो जाए, और टिटनेस हो जाए, तो इन तीनों रोग के निदान के लिए आपको डीपीटी का टीका लगाया जाता है। तो इसमें से क्या हो जाएगा right answer? P for pertussis. Generally होता क्या है, डीपीटी में पी का ही फुल फॉर्म ये पूछते हैं, क्योंकि हम लोग पी से कंफ्यूज कर जाते हैं, कहीं ये न्यूमोनिया के लिए तो नहीं है, क्योंकि न्यूमोनिया की जो स्पेलिंग है वो पी से स्टार्ट होती है। या आप इससे भी कंफ्यूज हो सकते हैं पैंकोलाइटिस या पार्किंसंस रोग से, जबकि ऐसा नहीं है। पी का फुल फॉर्म होता है पर्ट्यूसिस। इसका राइट आंसर हो जाएगा फोर्थ वाला, यानी कि बी ऑप्शन। अगला है हमारा, निम्नलिखित भाषाओं में कौन सी भाषा चित्राक्षरों का उपयोग करती है, यानी कि आइडियोग्राफ्स का उपयोग करती है। तो इसका राइट आंसर है जापानी भाषा। जापानी भाषा में होता क्या है, हर एक शब्द के लिए स्पेसिफिक लेटर होता है। जैसे कि मान लीजिए ये चेयर है, चेयर को वो लोग इस तरीके से लिखते हैं, वैसे सही तो नहीं है, मैं केवल एग्जाम्पल के लिए बता रहा हूँ। उनको मान लीजिए किसी सब्जी का नाम लिखना है, आलू, आलू लिखना है उन्हें, तो वो आलू को इस तरीके से किसी तरीके से लिखेंगे। कहने का मतलब है हर एक शब्द के लिए उनके पास एक अलग चित्र होता है। सेम यही स्टोरी होती है आपकी चाइनीज के साथ भी। चाइनीज में भी आपका हर एक वस्तु के लिए एक अलग ही अक्षर होता है, अलग अक्षर का मतलब अलग चित्र होता है।
जैसे चाइनीज को इस तरीके से लिखा जाता है। जबकि जो बाकी लैंग्वेज हैं जैसे इटालियन हो गई, फ्रेंच हो गई, अंग्रेजी हो गई, तो इन सबको लिखने के लिए हम लोग अल्फ़ाबेट्स का प्रयोग करते हैं। वही अब वही अल्फ़ाबेट्स आपके ऑरेंज लिखने में प्रयोग होंगे, वही अल्फ़ाबेट आपका चेयर, टेबल, कंटिनेंट या आप कुछ भी लिखिए तो उसमें वो यूज होते हैं। जैसे कि इसमें देख लीजिए, ए यहाँ पर भी यूज हुआ है, ए यहाँ पर भी यूज हुआ है। कुल मिला के आप इतना समझ लीजिए कि जो जापानी भाषा और चाइनीज भाषा है वो टोटल चित्रों से भरी पड़ी है, उसमें अक्षरों का कोई काम नहीं है। तो इसमें हमारा सही जो ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा पहला, यहाँ पर पहले ही पे दिया हुआ है। और इसी तरीके से साइंस का, बायोलॉजी का एक क्वेश्चन पूछ लिया गया, प्रकंद का उदाहरण है। यहाँ पर आपको फिल इन the blanks बनना था, यानी कि इनमें से कौन सा ऐसा है जो एक प्रकंद है। गाजर है, शकरकंद है, लहसुन है या अदरक है। इस तरीके खूब क्वेश्चन आपके हर एग्जाम में पूछे जाते हैं, खासकर SSC और रेलवे के एग्जाम में तो खूब इस तरह के क्वेश्चन मिल जाएंगे कि बताइए आलू क्या है, तना है या जड़ है, अदरक क्या है, कौन सा इनमें बल्ब है, कौन सा कंद है, या इनमें से कौन सी मछली नहीं है। आपको बहुत सारी मछलियों के नाम दे दिए जाएंगे, उसमें से आपको छांटना रहेगा कि इनमें से कौन सी वास्तविक मछली नहीं है। तो ऐसे क्वेश्चन में आप कंफ्यूज हो जाते हैं। तो अच्छी बात यह है कि ये क्वेश्चन ज़्यादा नहीं है, कुल टोटल मिला के 10 से 12 क्वेश्चन ही हैं, जिनको हम अगर अच्छे से याद कर लें तो हम इनको पार कर जाएंगे। देखिए इसमें आंसर क्या है, इनमें जो आपका प्रकंद है वो है आपका अदरक, और गाजर क्या है, गाजर और शकरकंद जो हैं वो हैं जड़ हैं। हम लोग गाजर को खाते हैं तो हम पौधे की जड़ को खाते हैं। शकरकंद यानी कि स्वीट पोटैटो होता है जो, वो जड़ होता है एक प्रकार का। और लहसुन क्या होता है, तो लहसुन होता है एक बल्ब यानी कि कंद। आलू भी एक बल्ब होता है यानी कि कंद होता है। इसी तरीके का एक और क्वेश्चन इसी चैप्टर में पूछा गया था, आपको बताना था टमाटर क्या है, फल है या सब्जी। तो उस क्वेश्चन को हम आगे देखेंगे। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ये डी वाला, इसे यहाँ पर थर्ड नंबर पे दिया हुआ है। मैं बार बार बता रहा हूँ आपको इस बात का बहुत ध्यान रखना है कि रेलवे जो होता है वो ऑप्शंस को आगे पीछे करके दे देता है आपको कंफ्यूज करने के लिए। अगर आप जरा सा भी अवेयर नहीं है तो आप यहाँ पर गलत कर बैठेंगे, तो इस बात का बहुत ध्यान रखना है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, सूरज की रोशनी को उसके संघटक रंगों में कौन विभाजित कर सकता है? अपवर्तन, परावर्तन, प्रत्याकर्षण या विकिरण। तो देखिए सूरज की रोशनी होती है, हम लोग जानते हैं कि हम लोग प्रिज्म के थ्रू उसको सात रंगों में बांट देते हैं। तो प्रिज्म में कौन सी क्रिया होती है? प्रिज्म में होता है आपका प्रकाश का प्रकीर्णन, लेकिन प्रकीर्णन तो यहाँ पर ऑप्शन में है नहीं। तब हम लोग क्या करेंगे? तब हम लोग चलाएंगे काम अपवर्तन से, क्योंकि परावर्तन में क्या होता है, परावर्तन में तो किरण आती है और लौट जाती है, श्वेत किरण आती है, श्वेत किरण ही लौट जाती है। जबकि अपवर्तन जो होता है वो दो माध्यमों में होता है, दो माध्यमों में होने से उसके प्रकाश की प्रकृति में भी परिवर्तन होता है। तो यहाँ पर आपको इसी ऑप्शन से काम चलाना पड़ेगा कि सूरज की रोशनी को उसके संघटक रंगों में कौन विभाजित कर देता है, तो अपवर्तन कर देता है। और विकिरण क्या होता है? विकिरण तो ये रेडिएशन का फॉर्म है, इसमें हीट वेव्स चलती हैं आपकी, सूर्य से पृथ्वी तक जो ऊष्मा होती है वो विकिरण के द्वारा ही आती है।
और जो प्रत्याकर्षण है वो पता नहीं यहाँ पर क्यों दिया गया है, इसका प्रत्याकर्षण का क्या मतलब होता है। अगर ये इंग्लिश में होता तो इसको डिसिफर करना और आसान हो जाता। नेक्स्ट है हमारा मालविकाग्नि मित्रम किसने लिखा था? तो इस तरह के क्वेश्चन भी खूब पूछे जाते हैं आपसे। कोई एक पुरानी बुक दे दी जाती है कि बताइए इंडिका पुस्तक किसने लिखी थी या अर्थशास्त्र किसने लिखी थी। तो जो मेन मेन प्राचीन पुस्तकें हैं उनको आप अच्छे से पढ़ लीजिए। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर है मालविकाग्नि मित्रम किसने लिखा था। तो एक प्ले है, नाटक, ये किसका है? ये है कालिदास का। बहुत ही फेमस कवि थे ये संस्कृत के। चंद्रगुप्त द्वितीय जिन्हें विक्रमादित्य के नाम से भी जाना जाता है, उनके दरबार में ये रहते थे। और भास, ये भी संस्कृत के विद्वान हैं। इन्होंने क्या लिखा था? इनका एक बहुत ही फेमस नाटक है, यानी कि बहुत ही फेमस कृति है इनकी। उस कृति का नाम है स्वप्नवासवदत्ता। बहुत बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। और बाणभट्ट, बाणभट्ट ने हर्षचरित लिखी थी। और कबीराय, इनको गिरधारी कविराय के नाम से भी जाना जाता है। वैसे हिस्टोरिकली इनके बारे में ज़्यादा प्रूव नहीं हुआ है, लेकिन ये अपने पोइट्री के कलेक्शन के लिए खूब जाने जाते हैं। तो इसमें हमारा ऑप्शन सही था डी वाला। डी वाला यहाँ पर फर्स्ट स्थान पर दिया गया है। नेक्स्ट है हमारा प्रदूषण में सूचकांक एसपीएम का पूर्ण रूप क्या है? एसपीएम का आपको पूर्ण रूप बताना था। तो एसपीएम का फुल फॉर्म होता है आपका सस्पेंडेड पार्टिकुलेट मैटर। यहाँ पर बी वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। देखिए फुल फॉर्म का कितना इंपॉर्टेंस है, जो आपके मेन मेन फुल फॉर्म है वो कितने एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग, बड़ा अच्छा क्वेश्चन पूछा गया था आपसे, कौन सी नदी कर्नाटक और तमिलनाडु में बहती है? कौन सी नदी बहती है कर्नाटक और तमिलनाडु में? तो इसका जो राइट आंसर है वो है कावेरी नदी। कावेरी नदी कर्नाटक में ब्रह्मगिरी पहाड़ियों से निकलती है और तमिलनाडु में बहती हुई ये वे ऑफ बंगाल में गिर जाती है। ये वाला क्वेश्चन अभी हाल में SSC दिल्ली पुलिस का जो पेपर चल रहा है उसमें भी पूछा गया है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करने से हमें एक फ़ायदा ये भी हो रहा है कि हमें पैटर्न का तो पता चल ही रहा है, डिफिकल्टी लेवल या लेवल ऑफ एग्जाम का, साथ साथ हमारे अच्छे अच्छे क्वेश्चन भी कलेक्ट होते जा रहे हैं जो अगर रिपीट हुए किसी भी तरीके से, चाहे वो SSC सीजीएल का हो, एमटीएस का हो या कोई भी एग्जाम हो, बिहार पीसीएस, उत्तर प्रदेश पीसीएस, जो भी हो, आप इनको आसानी से कर सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग, पूछा गया था जीका वायरस किसके द्वारा मनुष्य में संचारित होता है? तो जीका वायरस फैलता है एडिज मच्छर के काटने से। तो इसका जो राइट आंसर है वो है मच्छर। और चूहे से कौन सा रोग फैलता है? चूहे से फैलता है प्लेग। और झींगुर और खरगोश, तो इनसे तो एग्जाम में क्वेश्चन नहीं पूछा गया और शायद इनसे कोई रोग फैलता हो। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर है जीका वायरस जो फैलता है वो मच्छर के थ्रू फैलता है। नेक्स्ट है हमारा निम्नलिखित में से किन कणों में सकारात्मक आवेश होता है? आपको बताना है किन में पॉजिटिव चार्ज हो जाता है। न्यूट्रॉन में, प्रोटॉन में, इलेक्ट्रॉन में या क्रिप्टॉन में। तो आपको पता है न्यूट्रॉन तो आवेश रहित होता है यानी कि न्यूट्रल होता है। प्रोटॉन जो होता है उसमें होता है पॉजिटिव चार्ज। तो यही वाला आपका राइट आंसर हो जाएगा। और इलेक्ट्रॉन में तो नेगेटिव चार्ज होता है और क्रिप्टॉन तो क्रिप्टॉन तो एक अक्रिय गैस है, helium, neon, argon, krypton, xenon, इसको के आर से दर्शाते हैं।
नेक्स्ट है हमारा बेकिंग सोडा क्या है, रासायनिक रूप से क्या होता है बेकिंग सोडा, ये आपको बताना है। तो बेकिंग सोडा होता है जो रासायनिक रूप से वो होता है सोडियम बाइकार्बोनेट, और सोडियम कार्बोनेट होता है वो होता है धावन सोडा। आप कभी भी कंफ्यूज हो जाएं कि सोडियम बाइकार्बोनेट है जो वो धावन सोडा है कि बेकिंग सोडा, तो इसके लिए मैं आपको एक बहुत छोटी सी ट्रिक बताता हूँ मज़ेदार, आप कभी कंफ्यूज नहीं होंगे। तो देखिए क्या है ट्रिक। आप जानते होंगे कि जो लड़के rrb ntpc और ग्रुप डी की तैयारी करने के लिए बाहर रहते हैं, जब वो बाहर रहते हैं रूम लेकर, तो अब तैयारी बहुत तेज़ हो गई है, तो उन्हें खाना बनाने का समय नहीं मिलता है। खाना बनाने का समय नहीं मिलता है तो वो लोग क्या करते हैं, एक बाई को लगवा लेते हैं खाना बनाने के लिए, और बाई जब आती है तो ही खाना बनता है, और जिस दिन नहीं आती तो बच्चे बेचारे पढ़ाई करते रह जाते हैं लेकिन खाना नहीं बनता। तो खाना किस पे डिपेंड कर रहा है? खाना डिपेंड कर रहा है बाई के आने या ना आने पर। और बेकिंग का मतलब भी तो होता है खाना पकाना, तो आप इसको ऐसे ट्रिक से भी याद रख सकते हैं कि जिस दिन बाई आएगी खाना उसी दिन बनेगा, यानी कि बेकिंग होगी। और एक जो बचा हुआ हो गया आपका सोडियम कार्बोनेट, वो हो गया धावन सोडा। धावन सोडा का मतलब है कपड़े धोने वाला डिटर्जेंट। और पोटेशियम परमैंगनेट है, उसको लाल दवा कहते हैं। ये कुओं में डाली जाती है कीड़ों को मारने के लिए, जो पानी के पीने का उपयोग होता था पुराने ज़माने में, उसमें ये दवा डाली जाती थी कुओं में, जिससे कुएं का जो पानी है उसमें कीड़े ना पड़ें। और सोडियम क्लोराइड, इसको तो आप जानते ही हैं, ये नमक का फॉर्मूला है। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग, क्वेश्चन है ग्रेफीन क्या है। ग्रेफीन बताना है आपको। कार्बन का अपरूप है, एक लोकप्रिय ग्राफिक सॉफ्टवेयर है, एक पौराणिक जानवर है, या एक संक्रमित घाव है। तो ग्रेफीन जो है इसकी खोज हुई थी 2010 में, और इसकी खोज के साथ ये बताया जा रहा है कि ये ग्रेफीन है वो दुनिया में क्रांति ला सकता है, क्योंकि ये स्टील से भी 100 गुना ज़्यादा मजबूत है, और साथ ही साथ इसका यूज हर फील्ड में किया जा सकता है, चाहे वो इलेक्ट्रॉनिक्स का फील्ड हो, चाहे वो आपका कोई भी फील्ड हो। इससे जो बैटरी है वो केवल 5 मिनट में ही चार्ज हो जाएगी। और इसकी खोज के लिए 2010 का नोबेल प्राइज़ दिया गया था भौतिकी में। तो ग्रेफीन है वो कार्बन का अपरूप है। कार्बन का अपरूप आपका ग्रेफाइट होता है, हीरा होता है। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग, निम्नलिखित में से प्राचीन संस्कृत शब्दकोश कौन सा है। आपको संस्कृत का प्राचीन शब्दकोश बताना है। इसका राइट आंसर है संस्कृत का सबसे प्राचीन शब्दकोश है वो है अमरकोश। ये अमर सिंह द्वारा संकलित किया गया था। ये संस्कृत के विद्वान थे जो कि चंद्रगुप्त द्वितीय, जिनको विक्रमादित्य के नाम से भी जाना जाता है, उन्हीं के नवरत्नों में से एक थे अमर सिंह, और उन्हीं के दरबार में कालिदास भी रहते थे। तो कालिदास ने मालविकाग्निमित्रम लिखा था, और अमर सिंह ने क्या किया था, अमर सिंह ने संस्कृत का शब्दकोश को संकलित किया था, और उस शब्दकोश का नाम क्या रखा था, अपने ही नाम पर अमरकोश रखा था। और जो हर्षचरित है वो बाणभट्ट की कृति है, और वाक्यवृत्ति ये शंकराचार्य की कृति है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अमरकोश। अगला क्वेश्चन है हमारा, सबसे पहले पहिए किससे बने थे?
तो रबर से बने थे, कांच से बने थे, लकड़ी से या लोहे से? तो आप इस क्वेश्चन में थोड़ा सा डाउट कर सकते हैं और आप अगर अपना दिमाग लगाएंगे तो आप सोचेंगे हो ना हो सबसे पहले आदमी ने पत्थर के पहिए बनाए होंगे, क्योंकि पत्थर के औजार वाले तो आपने हिस्ट्री में पढ़ रखा है, लेकिन रेलवे ने यहाँ पर आपकी सुविधा के लिए पत्थर वाला ऑप्शन यहाँ पर दिया ही नहीं। तो इसमें आप आसानी से पहचान सकते हैं कि पत्थर के बाद किसका नंबर आया होगा। पत्थर के बाद आया होगा नंबर लकड़ी का, क्योंकि रबर, कांच या लोहा तो उस समय तक इन्वेंट ही नहीं हुआ था, तो इसका लकड़ी वाला राइट आंसर हो जाएगा। और देखते हैं हम लोग, क्वेश्चन पूछा गया था आपसे, चंद्रशेखर सीमा किस पर लागू होती है? तो चंद्रशेखर जो साइंटिस्ट थे, सुब्रमण्यम चंद्रशेखर भारत के, उन्होंने इस चंद्रशेखर सीमा को दिया था और इसके लिए उन्होंने उन्नीस सौ तिरासी का भौतिकी का नोबेल पुरस्कार भी मिला था। चंद्रशेखर सीमा लागू होती है आपकी सितारों पर, यानी कि स्टार्स पर। इन्होंने क्या बताया था? इन्होंने बताया था अगर किसी तारे का द्रव्यमान है वो सूर्य के द्रव्यमान के 1.4 गुना से ज़्यादा है तो वो तारा अपनी मृत्यु के समय सुपरनोवा के रूप में विस्फोट होगा, और किसी तारे का द्रव्यमान सूर्य के द्रव्यमान के 1.4 गुने से कम है तो अपनी मृत्यु के समय वो श्वेत वामन तारा बनेगा, यानी कि व्हाइट ड्वार्फ के रूप में कन्वर्ट होगा। नेक्स्ट है हमारा, टमाटर क्या है? आपको बताना है, फल है या सब्जी है, फल ही है। तो बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, इंटरेस्टिंग है। टमाटर जो है वो एक फल होता है। आपको कंफ्यूज करने के लिए वो पहले ही ऑप्शन पे सब्जी दे दिया है कि आप दूसरा ऑप्शन पढ़ें ही ना और मन ही मन खुश हो कि वाह कितना सिंपल क्वेश्चन पूछा रेलवे ने, आलू मटर टमाटर सब्जी से पूछ रहा है क्वेश्चन। नेक्स्ट है हमारा, किस व्यक्ति ने ओलंपिक खेलों में सर्वाधिक स्वर्ण पदक जीते? देखिए फिर से आपसे ओलंपिक से पूछ दिया तो आप समझ सकते हैं ओलंपिक खेलों की इंपॉर्टेंस कितनी है। तो इसमें सबसे ज़्यादा स्वर्ण पदक जीते हैं माइकल फेल्प्स ने। इन्होंने ओलंपिक में अभी तक 23 गोल्ड मेडल जीत लिए हैं और टोटल जीते हैं 28, जिसमें से 23 इनके गोल्ड मेडल अकेले हैं। और ये 2020 यानी कि अब तो 2021 में जो होगा टोक्यो में ओलंपिक, उसमें भी खेलने जाएंगे, तो इनका स्कोर और भी बढ़ सकता है। ये कौन सा खेल खेलते हैं? ये खेलते हैं स्विमिंग। बहुत ही मोटिवेशनल टाइप का व्यक्तित्व है इनका, आप यूट्यूब पर जाकर इनको चेक कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, यूमामी क्या है? चिकित्सा पद्धति की शाखा है, स्वाद का प्रकार है, धातु का प्रकार है, एक बैंड समूह है। तो मैं बता रहा था ना आपको किस तरीके के क्वेश्चन स्किप करना है, तो ये वही क्वेश्चन है। अब इस क्वेश्चन को स्किप करने के अलावा आप क्या करेंगे? कुछ भी करेंगे तो गलत ही कर बैठेंगे। आपको कैसे पता है कि यूमामी क्या होता है? ये यूमामी एक जापानी भाषा का शब्द है। जापानी तो हम लोग पढ़ते नहीं, हिंदी के अलावा तो कोई दूसरी लैंग्वेज सीखना हमारे लिए मुश्किल हो जाता है, जबकि इस तरीके के क्वेश्चन आपको फंसाने के लिए एक पूछ ही दिया। तो मैं तो सजेस्ट करूंगा आप ऐसे क्वेश्चन को स्किप कर दीजिए। ऐसे क्वेश्चंस आपको हर एग्जाम में 2 से 3 मिल ही जाते हैं, जिनमें टाइम वेस्ट करने का कोई मतलब नहीं होता, क्योंकि आप इसमें 50% भी सही गेस नहीं लगा पाएंगे। इसका जो राइट आंसर था वो था ये स्वाद का एक प्रकार है, जापानी भाषा का शब्द है।
और आप यहाँ मत ध्यान दीजिए कभी भी, चोजन ऑप्शन जो होता है वो ज़रूरी नहीं कि जिस कैंडिडेट का ये पेपर है उसने सही ही दिया हो। जैसे कि यहाँ पर देखिए, ये मैथ का कोई क्वेश्चन था, इसका दूसरा ऑप्शन सही था और इसने कौन सा टिक किया था, इसने किया था पहला ऑप्शन। तो आप कभी भी यहाँ मत देखिए क्वेश्चन को सॉल्व करते समय, क्योंकि ये गलत भी आंसर दे सकता है। अगला है हमारा, किस टेनिस खिलाड़ी ने अधिकतम ग्रैंड स्लैम खिताब जीते हैं? किसने जीते हैं? Pete Sampras, Andre Agassi, Roger Federer या राफेल नडाल। तो 2016 के हिसाब से ये पूछा गया था, तो इसका राइट आंसर था रोजर फेडरर और अभी तक ये राइट आंसर बना हुआ है। अब इन्होंने टोटल 20 ग्रैंड स्लैम जीत लिए हैं और राफेल नडाल जो इनके नीचे हैं, इन्होंने भी 20 ग्रैंड स्लैम जीते हैं। तो ये दोनों लोग टॉप पर बने हुए हैं 20-20 के साथ। इन सारे क्वेश्चन को देखते हुए आपको लग रहा है कि स्पोर्ट्स से क्वेश्चन आपके खूब भर भर के पूछे जाते हैं। अगला है हमारा, वर्तमान में दुनिया की सबसे ऊंची इमारत कौन सी है? तो ये तो कोई भी बता देगा, छोटा बच्चा भी बता देगा अगर उससे पूछोगे दुनिया की सबसे ऊंची इमारत कौन सी है, बुर्ज खलीफा है। और बाकी ये जो हैं, बाकी ये तीनों टॉप टेन में भी शामिल नहीं है। दूसरी है बुर्ज खलीफा के बाद, वो है आपकी संघाई टावर। ये वाली नहीं है, संघाई वर्ल्ड फाइनेंशियल सेंटर एक दूसरी बिल्डिंग है। दूसरी है आपकी संघाई टावर। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग, निम्नलिखित में से किसने फिल्म निर्देशन के लिए ऑस्कर जीता है? ए आर रहमान ने, गुरुदत्त ने, सत्यजीत रे ने या गुलजार ने? तो इसका राइट आंसर है फिल्म निर्देशन के लिए सत्यजीत रे को ऑस्कर मिल चुका है उन्नीस सौ तिरानवे में। और अगर बात की जाए सबसे पहले ऑस्कर किसे मिला था, तो सबसे पहले ऑस्कर मिला था 1983 में भानु अथैया को। किसके लिए मिला था? गांधी फिल्म में कॉस्ट्यूम डिजाइनिंग के लिए। और इनमें से ए आर रहमान और गुलजार को भी मिल चुका है ऑस्कर अवार्ड। इन दोनों लोगों को 2009 में दिया गया था ऑस्कर। क्यों दिया गया था? एक मूवी आई थी स्लमडॉग मिलियनेयर, उसमें जो गीत था जय हो, उसकी जो लिरिक्स लिखी थी वो लिखी थी गुलजार ने और उसको गाया था ए आर रहमान ने। और बाकी ये गुरुदत्त को नहीं मिला है ऑस्कर अवार्ड। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग, लास्ट सपर किसने चित्रित किया था? पेंटिंग का नाम है आपसे पूछा जा रहा है। इसका जो राइट आंसर है वो है लियोनार्डो दा विंची ने। बहुत ही फेमस इटालियन चित्रकार थे। उनकी जो मोनालिसा है, जॉन द बैप्टिस्ट है, बहुत ही फेमस फेमस पेंटिंग इन्होंने बनाई और बहुत ही काबिल इंसान थे ये। ये मैथमेटिशियन भी थे, मैकेनिक्स को भी इन्होंने आगे बढ़ाया, बायोलॉजी को, मतलब ऑलराउंडर थे, हर फील्ड में इन्होंने काम किया है। यहाँ तक कि इन्होंने उस ज़माने में, यानी कि मध्यकाल इटली में पंद्रहवीं शताब्दी में हेलीकॉप्टर तक का डिज़ाइन कर दिया था। आप समझ लीजिए कितने बड़े ये दिमाग वाले थे। और भी देख लीजिए, माइकल एंजेलो, ये भी इटली के एक चित्रकार थे। इनकी जो पेंटिंग है वो पूछी जाती है, वो है द लास्ट जजमेंट। और पाब्लो पिकासो, ये मॉडर्न ज़माने के, यानी कि बीसवीं शताब्दी के एक चित्रकार हैं स्पेन के। और रेम्ब्रांट, ये भी एक डच चित्रकार थे सत्रहवीं शताब्दी के, ये भी बहुत फेमस है। इनकी जो पेंटिंग है द नाइट वॉच के नाम से बहुत फेमस है। अगला है हमारा, निम्नलिखित में से कौन एक मनोवैज्ञानिक थे?
Oliver Goldsmith, Niels Bohr, Sigmund Freud या आइजक न्यूटन। तो इस तरीके के क्वेश्चन अगर आपका एग्जाम में पूछ लिया जाए और आपको पता नहीं है तो इस क्वेश्चन को आप एलिमिनेशन मेथड, यानी कि हमको अगर दो पता है, नील्स बोर वाला और आइजक न्यूटन वाला, दो पता है तो दो तो ये पक्का हो गया कि दो इनमें से नहीं है। तो एलिमिनेशन मेथड के थ्रू हम इसको अटेम्प्ट करने का रिस्क ले सकते हैं, क्योंकि इसमें अब हमारे जो बाकी बचे हुए दो ऑप्शन हैं उनमें आपका राइट होने की जो परसेंटेज है वो फिफ्टी परसेंट है आपके सक्सेस होने का, कि इनमें से दो में से कोई एक ऑप्शन ही सही होगा। क्यों? क्योंकि नील्स बोर हैं, इन्होंने तो बोर भरी मॉडल दिया था परमाणु की संरचना का, और आइजक न्यूटन इनको तो आप जानते ही हैं फिजिक्स और मैथ्स से जुड़े हुए हैं। ये बच गए आपके दो, ओलिवर गोल्डस्मिथ के बारे में आप नहीं जानते, ना ही सिगमंड फ्रॉइड के बारे में जानते हैं। फिलहाल इसका जो राइट आंसर है वो है सिगमंड फ्रॉइड। इस सिगमंड फ्रॉइड थे जो वो मनोविज्ञान के क्षेत्र में इतने फेमस हुए कि इनके जो मरीज होते थे वो मरीज का इलाज ऐसे ही कर देते थे। मतलब उस समय तक एनेस्थीसिया का आविष्कार भी नहीं हुआ था। एनेस्थीसिया का मतलब होता है निश्चेतक, जो आपको ऑपरेशन से पहले उस जगह पर लगाई जाती है जिस जगह की चीरा फाड़ी डॉक्टर करने वाला है, आपको दर्द का अनुभव ना हो। लेकिन उस समय तक तो एनेस्थीसिया डिस्कवर ही नहीं हुआ था जिस समय सिगमंड फ्रॉइड अपने मरीजों का इलाज किया करते थे। मरीजों से बस कह देते थे कि अब तुम्हें दर्द नहीं होगा। वो इतनी बढ़िया तरीके से कहते थे कि मरीज को दर्द फील तक नहीं होता था पूरे ऑपरेशन के थ्रू। और भी आपने कई ऐसे वीडियो देखे होंगे हिप्नोटाइज करने वाले, जिसमें ये कह देते बेटा तुम बिल्ली हो, तो मरीज भी इनका बिल्ली की तरह ही फील करने लगता था। मरीज से कह देते तो तुम बंदर हो, तो मरीज भी बंदर की तरह ही फील करने लगता था। तो एक बहुत बड़े मनोवैज्ञानिक थे ये। और ओलिवर गोल्डस्मिथ हैं जो, वो एक नॉवलिस्ट थे आयरलैंड के। तो इसका राइट आंसर है सिगमंड फ्रॉइड। वैसे जनरली लोगों को सिगमंड फ्रॉइड के बारे में पता ही रहता है क्योंकि बहुत ही फेमस शख्सियत हैं ये। अगला है हमारा, निम्नलिखित में से किसके अधिकतम पैर होते हैं? मकड़ी के, सहस्त्रपाद, गोजर या ब्याग पतंग। तो इंग्लिश में भी यहाँ पर दिया हुआ है, इसको हम बड़े आसानी से कर सकते हैं। मकड़ी के तो होते हैं आठ पैर, गोजर, गोजर के कितने होते हैं यहाँ पर लिख दिया उन्होंने सेंटीपीडिया, यानी कि सौ पैर होते हैं। सेंटी का मतलब होता है सौ, सेंचुरी में भी तो सेंटी होता है, तो सेंचुरी का मतलब होता है सौ वर्ष। तो इससे पता चलता है कि सेंटी का मीन्स सौ होता है। तो गोजर के हो गए सौ पैर। और ड्रैगन फ्लाई के, ड्रैगन फ्लाई एक कीट है, कीट के होते हैं छः पैर। सबसे ज़्यादा किसके हो गए? सबसे ज़्यादा हो जाएंगे मिलीपीड के। इसमें कितने होते हैं? सहस्त्र, मतलब एक हज़ार पाँव होते हैं। तो क्वेश्चन का आंसर भी उन्होंने ऑप्शन में ही छुपा के दे दिया, आप इसको आसानी से पकड़ सकते थे। नेक्स्ट है हमारा, लीमर क्या है? मानव शरीर की एक हड्डी है, कैंसर के विकास का एक प्रकार है, एक साधारण मशीन है, मेडागास्कर में पाया जाने वाला एक जानवर है।
तो बड़ा ही कन्फ्यूजिंग आपसे क्वेश्चन पूछ दिया, आप चाहें तो एग्जाम में इसको भी स्किप कर सकते हैं। फिलहाल इसका जो आंसर है वो है लीमर एक मेडागास्कर में पाया जाने वाला जानवर है। आपने देखा होगा एक बंदर की तरह ही होता है, बंदर और गिलहरी टाइप होता है, गिलहरी से साइज में थोड़ा बड़ा होता है। और जब आपने मानव विकास क्रम का इतिहास पढ़ा होगा तो आपने पढ़ा भी होगा लीमर के बारे में कि जो बंदर का विकास है वो लीमर से ही हुआ था, फिर बाद में बंदर से कपि बना, कपि से मनुष्य बना। तो आपका जो इमेज बना रहता है कि किस तरीके से बंदर से आदि मानव बना, बालों वाला, फिर आदमी बना, फिर आदमी खड़े होकर पैरों पे चलने लगा, तो जो सबसे पहले इमेज बनी होती है वो इसी लीमर की बनी होती है। आप कभी देखिए बुक उठाकर, आपको ये मिल जाएगा। नेक्स्ट है हमारा, बर्लिन की दीवार को किस वर्ष ध्वस्त किया गया था? तो ये तो बड़ा ही फंसाने वाला क्वेश्चन पूछ दिया। हिस्ट्री का क्वेश्चन है वैसे ये, लेकिन हम लोग तो हिस्ट्री में वर्ल्ड हिस्ट्री कभी पढ़ते ही नहीं है, हम केवल भारत की हिस्ट्री पढ़ते हैं और वो भी बड़े मुश्किल से हमें याद होती है। फिर कैसे इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट किया जाएगा? और रही बात तुक्के की, तो तुक्का भी आप इसमें लगा नहीं सकते क्योंकि सारे ही तो सन दिए हुए, इनमें से आपको कुछ भी आइडिया नहीं है। फिलहाल इसका जो राइट आंसर है वो है बर्लिन की दीवार को नवंबर 1989 में बर्लिन के लोगों ने ध्वस्त कर दिया था। बर्लिन क्या है? बर्लिन जर्मनी की राजधानी है और बर्लिन के बीचों बीच ये दीवार बनी थी जो ईस्ट बर्लिन और वेस्ट बर्लिन के लोगों को आपस में मिलने से रोकती थी। ये वर्ल्ड हिस्ट्री की काफ़ी फेमस घटना है। मिखाइल गोर्बाचोव के समय की बात है ये। उस समय जर्मनी पर उनका शासन हुआ करता था। नेक्स्ट है हमारा, निम्नलिखित प्राकृतिक घटनाओं में कौन सी घटना भूकंप का कारण बनती है? तो ये सिंपल क्वेश्चन पूछ लिया। भूकंप किस कारण से आते हैं? ज्वालामुखी विस्फोट के कारण आ सकते हैं, जबकि टिड्डियों के हमले, तूफान या चंद्रग्रहण से भूकंप नहीं आते हैं। अगला है हमारा, ज्यामिति का जनक किसे कहा जाता है? यूक्लिड को, पाइथागोरस को, रामानुजन को या फिबोनाची को? तो ज्यामिति का जो जनक है वो यूक्लिड कहलाता है। और पाइथागोरस को तो आप जानते ही हैं, इन्होंने पाइथागोरस थ्योरम दिया था। हालांकि पाइथागोरस से भी कई साल पहले बौधायन वो थ्योरम दे चुके थे अपने यहाँ। और रामानुजन ये साउथ इंडिया के बहुत ही बड़े मैथमेटिशियन हुए, इन पर एक फिल्म भी बन चुकी है हॉलीवुड में, the man who knew infinity. और जो फिबोनाची हैं वो भी एक फेमस इटालियन मैथमेटिशियन थे। अगला क्वेश्चन हमारा, उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की सेवानिवृत्ति की उम्र क्या है? बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। उच्चतम न्यायालय का पूछा है आपसे, उच्चतम न्यायालय की होती है 65 ईयर्स। और यहीं पर अगर पूछता उच्च न्यायालय की, तो उच्च न्यायालय का हो जाता है आपका 62 ईयर्स, चाहे वो आपका सीजेआई हो या फिर अन्य न्यायाधीश हो, कोई भी हो। अगर उच्चतम न्यायालय की पूछे तो 65 ईयर और उच्च न्यायालय के पूछे तो 62 ईयर, आप ये ध्यान रखिए। और इन्हीं क्वेश्चंस पे बेस्ड आपको जो 1000 क्वेश्चन की फाइनल gk की सीरीज है उसमें मैं क्वेश्चन कराऊंगा, जिससे आपकी जो तैयारी है वो रेलवे के एग्जाम ओरिएंटेड हो सके। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? तो उस समय तो उसका राइट आंसर था डॉक्टर नसीम जैदी, लेकिन अब कौन है इसका राइट आंसर? अब कौन है भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त? अब है सुनील अरोड़ा। और अभी हाल में एक और बने हैं, कौन बने हैं? राजीव कुमार बने हैं चुनाव आयुक्त, वो मुख्य नहीं है।
अगला क्वेश्चन हमारा, भारत के राष्ट्रपति के पद की शपथ किसके द्वारा दिलाई जाती है? किसके द्वारा दिलाई जाती है? भारत के मुख्य न्यायाधीश द्वारा दिलाई जाती है। और एक और इंटरेस्टिंग बात मैं बताता हूँ आपको, क्वेश्चन आपसे घुमा के यहाँ से पूछता है कि लोकसभा के अध्यक्ष को पद की शपथ कौन दिलाता है? तो आप हमेशा याद रखिए, लोकसभा का जो अध्यक्ष है वो पद की शपथ नहीं लेता है। नेक्स्ट है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया कार्बन डाइऑक्साइड के वातावरण को हटाती है, मतलब कम करती है? कम कौन सी करेगी? कम करेगी फोटोसिंथेसिस, यानी कि प्रकाश संश्लेषण में कार्बन डाइऑक्साइड की जरूरत पड़ती है और इसी के बदले में बन जाती है O2। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा प्रकाश संश्लेषण। और पूछा गया था आपसे भीमबेटका की गुफाएं कितनी साल पुरानी हैं? तो भीमबेटका की जो गुफाएं हैं वो लगभग तीस हजार साल पुरानी हैं। इसमें जो आदि मानव रहता था उसने भीमबेटका की गुफाओं पर कुछ चित्र बनाए हैं। चित्र भी बहुत अच्छे नहीं हैं, फाइन आर्ट्स नहीं है, ऐसे ही वो रंगों का प्रयोग करके ऐसे कुछ चित्र बनाए हैं उसने आदि मानव के और जानवरों के कुछ। तो आप समझ लीजिए रेलवे कैसे कैसे क्वेश्चन आपसे पूछ लेता है, क्योंकि हम पढ़ते हैं भीमबेटका की गुफाएं कहाँ हैं, एमपी में हैं, फिर इसको भूल जाते हैं। कोई ये थोड़ा ही पढ़ता है कि कितने साल पुरानी है, लेकिन आप लेकिन यहाँ पर आपसे पूछ लिया गया कितने साल पुरानी है। जीवों और पर्यावरण के बीच अन्योन्य क्रिया के वैज्ञानिक विश्लेषण और अध्ययन को क्या कहते हैं? मतलब आपको बताना है कि अगर पर्यावरण और जीवों के बीच का जो रिश्ता होता है वो क्या कहलाता है? पारिस्थितिकी कहलाता है, सबको पता है। पारिस्थितिकी के थ्रू हम लोग जीवों और उनके पर्यावरण के बीच की क्रिया का अध्ययन करते हैं, तो उसका ये वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। एक चीज़ और मैं बता दूं आपको, रेलवे में जो ऑप्शन है आपका टाइम ख़राब करने के लिए आगे पीछे कर देता है। जैसे यहाँ पर तो पहला का ए दिया हुआ है, लेकिन जनरली ऐसा होता है कि इसके ऑप्शन को आगे पीछे कर देता है। जैसे यहाँ पर दूसरे के साथ सी दिया हुआ है, तीसरे के साथ डी दिया हुआ है, चौथे के साथ बी दिया हुआ है। तो मान लीजिए इस क्वेश्चन का अगर दूसरा आंसर सही होता, बी वाला सही होता, तो अगर आप आंख बंद करके दूसरा वाला टिक करते तो वो वाला आपका गलत हो जाता, क्योंकि यहाँ पर तो दिया हुआ है सी। आप समझ रहे हैं ना मैं क्या कहना चाहता हूँ। तो आप बिल्कुल ध्यान से ऑप्शन को टिक करिए, क्योंकि ये दूसरे पे बी नहीं सी दिया हुआ है। फिलहाल इस क्वेश्चन का राइट आंसर तो वही है, पारिस्थितिकी वाला। वैसे ये सिंपल क्वेश्चन था। और देखते हैं gk क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है कंप्यूटर से रिलेटेड। आधुनिक प्रिंटर की गति को मापने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी इकाई प्रयोग की जाती है? इसके लिए प्रयोग किया जाता है पेज प्रति मिनट। मतलब प्रिंटर है जो एक मिनट में कितने पेज माप सकता है, उससे उसकी गति का पता चलता है। एक और इसी तरीके से होता है, वो होता है आपका डीपीआई। डीपीआई का यूज किसकी क्वालिटी मापने के लिए किया जाता है? इसका प्रयोग किया जाता है इमेज की क्वालिटी मापने के लिए। डीपीआई का मतलब होता है डॉट पर इंच। ये भी एग्जाम में बहुत पूछा जाता है, इसको भी आप याद रखिए। अगला है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा स्टेम सेल का एक प्रकार नहीं है? आपको बताना है इनमें से कौन सी एक स्टेम सेल नहीं है। नाभि रज्जु, भ्रूण, भ्रूण मूलीय या मेद। इसको इंग्लिश में भी दिया हुआ है, हिंदी में समझना थोड़ा सा कठिन हो रहा है। जैसे नाभि रज्जु का मतलब है अम्बिलिकल या भ्रूण का मतलब है फेटल, और भ्रूण मलीय एम्ब्रियोनिक या मेद मतलब फैट बसा वाली जो कोशिकाएं हैं। तो उसमें ये तीन जो कोशिकाएं हैं वो स्टेम सेल्स हैं। स्टेम सेल्स होती क्या हैं, ये अपने आप में बढ़ती हैं स्टेम सेल्स। जैसे कि मान लीजिए अगर हमारा उंगली कट जाती है तो उंगली तो दोबारा नहीं जमती है क्योंकि उसमें स्टेम सेल्स नहीं होती। अगर उंगली में स्टेम सेल होती तो उंगली कटने के बाद भी दोबारा जमाती। स्टेम सेल का मतलब है ऐसी कोशिकाएं जो बढ़ती हों और अपना विकास फिर से कर लेती हों। अभी वैज्ञानिक स्टेम सेल की खोज में लगे हुए हैं। जैसे स्टेम सेल बन जाती है तो फिर कोई भी व्यक्ति बूढ़ा नहीं होगा, ना ही मरेगा, क्योंकि स्टेम सेल के थ्रू फिर से उसका जो भी अंग खराब हुआ है वो फिर से बना के उसको लगा दिया जाएगा। तो इसका जो आंसर है, फैट की जो सेल्स होती हैं वो स्टेम सेल्स नहीं होती हैं, जबकि जो भ्रूण की कोशिकाएँ होती हैं, भ्रूण मूलीय कोशिकाएँ होती हैं और नाभि की कोशिकाएँ होती हैं, ये सारी स्टेम सेल्स होती हैं। इनसे ही शिशु का विकास होता है, ये बनती हैं कोशिकाएँ। अगला क्वेश्चन है हमारा, महान सम्राट अशोक किस वंश के थे? बहुत सिंपल क्वेश्चन पूछ लिया आपसे। ये थे आपके मौर्य वंश के राजा थे। और मुगल वंश के महान सम्राट कौन थे? मुगल वंश के आपका अकबर महान थे, या कई लोग औरंगजेब को भी महान बताते हैं। वैसे जो इंडिया के लोग हैं वो अकबर को महान बताते हैं और पाकिस्तान के लोग औरंगजेब को महान बताते हैं। पाकिस्तान के लोग कहते हैं अकबर ने हिंदुओं को छूट दे के उनको बिगाड़ दिया था, तो उसी बात की सज़ा दी थी औरंगजेब ने, इसलिए पाकिस्तान वाले औरंगजेब को महान मानते हैं। फिलहाल अपना अपना पॉइंट ऑफ व्यू है, लेकिन हमारे लिए कौन सा ऑप्शन सही होता? मुगल वंश का महान राजा कौन सा था? अकबर था। गुप्त वंश का महान राजा कौन था? चंद्रगुप्त द्वितीय, जिसने विक्रमादित्य की उपाधि धारण की थी। उसकी दरबार में कालिदास और नवरत्न रहते थे। चोल वंश का महान राजा कौन सा था? चोल वंश का महान राजा था राजराज प्रथम, जिसने तंजौर का बृहदेश्वर मंदिर का निर्माण करवाया था। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित मस्जिदों में से किसका निर्माण मुगल सम्राट शाहजहां द्वारा करवाया गया था? जामा मस्जिद दिल्ली, बादशाही मस्जिद लाहौर, काबुली बाग मस्जिद हरियाणा या किला ए कोहना मस्जिद दिल्ली। तो ये तो थोड़ा सा टफ क्वेश्चन था, लेकिन अगर आपने मुगल वंश को अच्छे से पढ़ रखा है, उनके द्वारा बनाई गई बिल्डिंग्स को, तो इसका जो राइट आंसर है जामा मस्जिद है दिल्ली की, वो बनवाई थी शाहजहां ने। और ये जो बादशाही मस्जिद है, ये लाहौर की मस्जिद है जो, वो भी जामा मस्जिद से काफ़ी मिलती जुलती है। जामा मस्जिद से थोड़ी ही छोटी है, इतनी ही बड़ी है लगभग। इसको बनवाया था औरंगजेब ने। और जो आपकी काबुली बाग मस्जिद हरियाणा में है, उसको किसने बनवाया था? तो देखिए इसमें छुपा हुआ है काबुल। और काबुल से कौन सा आया था मुगल शासक? काबुल से आया था बाबर, तो इसी ने बनवाया था बाबर ने काबुली बाग मस्जिद को। और किला ए कोहना मस्जिद किसने बनवाई थी? किला ए कोहना मस्जिद बनवाई थी शेरशाह सूरी ने। जब उसने पुरानी दिल्ली को हुमायूं से छीन लिया था तो उसने अपने पर्सनल यूज के लिए किला ए कोहना मस्जिद बनवाई थी। तो इसमें हमारा राइट आंसर था दिल्ली की जामा मस्जिद शाहजहां द्वारा बनवाई गई है।
अगला क्वेश्चन है हमारा, श्रीलंका, तब इसका नाम सीलोन था, को किस वर्ष डोमिनियन ऑफ सीलोन के रूप में स्वतंत्रता प्रदान की गई? बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। 1948, 1972, 1947 या 1968। तो भारत की आज़ादी के एक साल बाद ही श्रीलंका को भी आज़ाद कर दिया गया था। 1948 इसका आंसर है। मॉडरेट लेवल का क्वेश्चन था, या इसको सिंपल भी कह सकते हैं क्योंकि जनरली सबको पता रहता है कि जो श्रीलंका था वो 1948 में आज़ाद हुआ था। और बर्मा भारत से कब अलग हुआ था? बर्मा हुआ था 1935 में। अगला क्वेश्चन है हमारा, वैज्ञानिक नाम होमोसेपियंस का क्या अर्थ है? तो बड़ा ही अच्छा और सिंपल क्वेश्चन है, कोई भी कर सकता था इसको। होमोसेपियंस का क्या अर्थ होता है? बुद्धिमान मानव। और बाकी ऑप्शन को देख के आपको थोड़ा सा मजाक सा लग ही रहा होगा, सीधा आदमी, लंबा आदमी या कामकाजी आदमी, ये सब सही ऑप्शन नहीं है। होमोसेपियंस का धरती पर जो उद्भव माना जाता है वो माना जाता है कि आज से लगभग चालीस हज़ार साल पहले अपने आधे मानव पूर्वजों से अधिक बुद्धिमान मानव का उद्भव हुआ और उस मानव को कहा गया बुद्धिमान आदमी या होमोसेपियंस। और आज के मानव को क्या कहा जाता है? होमोसेपियंस, एक बार और सेपियंस, यानी कि होमोसेपियंस सेपियंस, वो और ज़्यादा बुद्धिमान हो गया है, इसमें दो बार सेपियंस आ गया है। अगला क्वेश्चन पूछा था हमारा, निम्नलिखित में से किस देश को 2011 में स्वतंत्रता प्राप्त हुई? तो ये क्वेश्चन हर परीक्षा में पूछा जाता है, बड़ा ही अच्छा क्वेश्चन है। इरिट्रिया को, दक्षिण सूडान को, स्लोवाकिया को या ब्रुनेई को। तो एक तरीके से स्वतंत्रता का मतलब किसी का गुलाम तो नहीं था ये, उपनिवेश बनाने वाली गुलामी तो बहुत पहले ही ख़त्म हो गई, कुछ छोटे मोटे आइलैंड ही रह गए हैं अब तो, जो किसी गुलाम हो या ऑटोनोमस हो। अब कोई भी देश किसी का गुलाम नहीं है मॉडर्न ज़माने में। फिर ये किस स्वतंत्रता की बात की जा रही है? ये उसी प्रकार से स्वतंत्रता की बात की जा रही है जैसे बांग्लादेश पाकिस्तान से स्वतंत्र हुआ था। भले ही बांग्लादेश पाकिस्तान का हिस्सा था, लेकिन पाकिस्तान वाले बांग्लादेश वाले क्षेत्र के लोगों को कोई नौकरी नहीं देते थे, बल्कि उनके रिसोर्सेज का पूरा यूज करते थे। तो बांग्लादेश भारत की सहायता से पाकिस्तान से अलग हो गया और उसने खुद को स्वतंत्र देश घोषित कर दिया था। सेम स्टोरी हुई थी यहाँ पर सूडान के साथ। सूडान का जो दक्षिण वाला भाग था वो सूडान से अलग होकर दक्षिण सूडान के रूप में 2011 में सामने आया। और दक्षिण सूडान की राजधानी क्या है? इसकी राजधानी है जुबा। और इरिट्रिया की राजधानी है अस्मारा। स्लोवाकिया की राजधानी है ब्रातिस्लावा। और ब्रुनेई की राजधानी है बंदर सेरी। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था आपसे, जलियांवाला बाग हत्याकांड का आदेश किसने दिया था? Colonel Reginald Dyer, Michael O'Dwyer, H H Asquith या विंस्टन चर्चिल। तो देखिए जनरल डायर ने दिया था, हम लोग पढ़ते हैं, लेकिन इनमें से कौन सा डायर था, इसमें दो ऑप्शन हैं, इन दोनों में आप कंफ्यूज हो सकते हैं। तो इसका जो राइट आंसर है वो है कर्नल रेजिनाल्ड डायर। इसी ने आदेश दिया था जलियांवाला बाग के निहत्थे लोगों पर गोलियां चलाने का, और उसमें कई लोग मारे गए थे। और जो माइकल ओ डायर है, इसने ऊपर वाले कर्नल रेजिनाल्ड डायर के फैसले को सही ठहराया था। अब ये कौन होता है इसके फैसले को सही ठहराने वाला? ये उस समय पंजाब का लेफ्टिनेंट गवर्नर था।
और इसी माइकल ओ डायर की हत्या की थी उधम सिंह ने लंदन के कॉक्सटन हॉल में जाकर। एक तो यहाँ निहत्थे लोगों को कर्नल ने मारा और तुम पंजाब के लेफ्टिनेंट गवर्नर होकर उसके आदेश को सही ठहराते हो। अभी बताते हैं, तो इसको मार दिया था। और एच एच ऑस्क्विथ थे जो, वो उस समय ब्रिटेन के पीएम थे। और विंस्टन चर्चिल ये द्वितीय विश्व युद्ध के समय ब्रिटिश के प्रधानमंत्री रहे। अगला क्वेश्चन पूछा गया था आपसे, निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रारंभिक कंप्यूटर नहीं है? एटलस नहीं है, लियो नहीं है, एनिएक नहीं है, लिंक नहीं है। तो ये क्वेश्चन होना चाहिए था, निम्नलिखित में से कौन सा प्रारंभिक कंप्यूटर है, ये नहीं शब्द नहीं होना चाहिए था। तो प्रारंभिक कंप्यूटर हो जाएगा आपका एनिएक। इस क्वेश्चन में डिस्क्रिपेंसी के कारण इसका नंबर सबको बराबर मिला था, जिन्होंने अटेम्प्ट किया या नहीं किया, सबको एक एक नंबर मिला था इसके बदले। यहाँ पर आयोग ने बताया भी था कि इस क्वेश्चन में जो है डिस्क्रिपेंसी है, इसलिए इसका नंबर सबको बराबर मिलेगा। यहाँ पर देखिए साफ साफ लिखा हुआ है, we found discrepancy in the question. तो फिलहाल इनिएक होता क्या है? इनिएक था फर्स्ट कंप्यूटर। इनिएक का फुल फॉर्म होता है electronic numerical integrator and computer. इसको आप पहला डिजिटल कंप्यूटर भी कह सकते हैं। तो इस चीज़ से हमें ये पता चलता है कि कंप्यूटर के क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। वैसे कंप्यूटर का सेपरेट सेक्शन तो इसमें नहीं बताया गया सिलेबस में, लेकिन जो जीएस के क्वेश्चन में ही कंप्यूटर के तीन से चार क्वेश्चन हमें देखने को मिल रहे हैं। कल के पेपर में भी हमने देखा था, जो हमने कल का सेट वन डिस्कस किया था। और इसी तरीके से हम लगभग दस प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के पेपर को करेंगे, जिससे हमारी एग्जाम को लेकर जो अंडरस्टैंडिंग है वो काफ़ी अच्छी हो जाएगी कि हमें किस लेवल की तैयारी करना है और कौन क्वेश्चंस को हमें स्किप करना है एग्जाम में। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा सत्य कथन है? रेटिना पर बनने वाला प्रतिबिंब उल्टा होता है, रेटिना पर बनने वाला प्रतिबिंब मूल छवि से दुगना होता है, रेटिना पर बनने वाला प्रतिबिंब का आकार वस्तु के समान होता है, रेटिना पर निर्मित प्रतिबिंब ऊर्ध्व होता है। तो देखिए रेटिना पर जो प्रतिबिंब बनता है, मान लीजिए कोई वस्तु है, कोई बड़ी वस्तु है ये, और हमारी आँख है ये, तो आँख जब इतनी छोटी है तो रेटिना और छोटी होगी इसके अंदर पीछे वाले भाग में। अब ये वस्तु है, वस्तु तो बड़ी है, अब इतना बड़ा प्रतिबिंब तो रेटिना पर बन नहीं जाएगा। तो जिसमें लिखा है मूल छवि से दुगना होता है प्रतिबिंब, ये वाला गलत हो गया। वस्तु के आकार के समान होता है प्रतिबिंब, ये वाला ऑप्शन भी गलत हो गया। अब बचे ये दोनों ऑप्शन। तो देखिए रेटिना पर बनने वाला जो प्रतिबिंब होता है वस्तु का, वो उल्टा बनता है, लेकिन हमारा जो दिमाग होता है उस प्रतिबिंब को सीधा देखता है, तो ये वाला ऑप्शन हमारा सही हो जाता है। बचा लास्ट वाला ऑप्शन, रेटिना पर निर्मित प्रतिबिंब ऊर्ध्व होता है, तो ये वर्टिकल नहीं होता है, जैसा होता है वैसा ही रहता है, बस उल्टा बनता है। मतलब इस एग्जाम में साइंस से भी ठीक ठाक क्वेश्चन पूछे गए थे, जो ज़्यादा टफ नहीं थे। और इसी तरीके से आपसे एक पूछा गया था, निम्नलिखित में से भिन्न को चुने, लुब्धक, मंगल ग्रह, नेपच्यून या शनि। तो इसमें से आपको डिफरेंट बताना है। ये तीनों तो आपके ग्रह हैं, एक जो लुब्धक दिया हुआ है साइरस, ये एक चमकीला तारा है सौरमंडल के बाहर, तो यही वाला इसमें डिफरेंट था।
अगला क्वेश्चन है हमारा, रेडियम किस खनिज से निकाला जाता है? रूटाइल से, हीमेटाइट से, चूना पत्थर से या पिच ब्लेंड से? तो बड़ा ही फंसाने वाला क्वेश्चन है। अब बताइए इसमें से किससे निकाला जाता है? आपका डाउट जाएगा रूटाइल से निकाला जाता है, क्योंकि आपको पता होगा हेमेटाइट से तो लोहा निकाला जाता है, चूना पत्थर से कैल्शियम वगैरह, पिच ब्लेंड से यूरेनियम निकाला जाता है। तो इसका जो राइट आंसर है वो रूटाइल ना होकर पिच ब्लेंड है, क्योंकि रूटाइल से निकाला जाता है टाइटेनियम, पिच ब्लेंड से यूरेनियम तो निकाला ही जाता है, साथ साथ रेडियम भी निकाला जाता है। तो इस चीज़ को आप ध्यान रखिए हमेशा। अगला क्वेश्चन है हमारा, करंट से रिलेटेड था ये 2016 के, दुनिया की सर्वप्रथम तेजी से असर करने वाला रेबीज रोधी दवा का लॉन्च किया गया, मतलब कहाँ पर किया गया? तो ये किया गया था भारत में। फिलहाल अब इस क्वेश्चन को जानना हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। इस क्वेश्चन को देख के आप ये समझ सकते हैं कि करंट अफेयर के क्वेश्चन किस तरीके से पूछे जा रहे हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, काफ़ी सिंपल है, NaCl किसका रासायनिक सूत्र है? सबको पता है, नमक का है। अगला क्वेश्चन है, 2019 रग्बी विश्व कप की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो पेपर हुआ था 2016 में, चार चार साल में ये मैच होता है, यानी कि 2015 में हुआ होगा रग्बी, 2016 में पेपर हुआ तो उन्होंने पूछ लिया 2019 का। अब कब का पूछा जा सकता है? 2019 का हुआ था जापान में, और 2023 का कहाँ होगा? 2023 का होगा फ्रांस में। वैसे रेलवे ने यहाँ पर थोड़ी सी ट्रिक खेल दिया, हम लोग क्रिकेट का, फुटबॉल का, इन सब का याद रखते हैं, रग्बी का याद नहीं रखते, इसलिए रेलवे ने थोड़ा सा डिफरेंट करके पूछ दिया, तो इस चीज़ को भी आप ध्यान रखिए। अगला क्वेश्चन था हमारा, नई दिल्ली में स्थित भारतीय संसद भवन की रचना को किसने तैयार किया था? तो बिल्कुल ये सिंपल क्वेश्चन था, किसने तैयार किया था? सर एडवर्ड लुटियंस और सर हर्बर्ट बेकर ने तैयार किया था। अगला क्वेश्चन हमसे पूछा गया था, मानव शरीर में मौजूद निम्नलिखित कोशिकाओं में किसमें माइटोकॉन्ड्रिया नहीं होता है? तो माइटोकॉन्ड्रिया नहीं होता है आरबीसी में। तो कहाँ है आरबीसी? आरबीसी है आपका लाल रक्त कणिकाओं में नहीं पाया जाता माइटोकॉन्ड्रिया, और माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का विद्युत गृह कहा जाता है। यहीं पर आपका एटीपी का निर्माण होता है श्वसन के थ्रू। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित ग्रहों में से किस ग्रह का कोई भी चंद्रमा या उपग्रह नहीं है? तो किसका कोई भी उपग्रह नहीं है? ना तो बुध का है ना तो शुक्र का। तो ऑप्शन में हमारा कौन सा फंस रहा है? ऑप्शन में फंस रहा है शुक्र वाला, बाकी सबके चंद्रमा यानी कि सैटेलाइट्स नेचुरल हैं। नेक्स्ट है हमारा, भारत के प्रधानमंत्री के पद हेतु नामित किए जाने के लिए एक व्यक्ति की न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? तो देखिए, एक व्यक्ति जो लोकसभा का सदस्य है या राज्यसभा का सदस्य है, वो दोनों ही कंडीशन में प्रधानमंत्री बनने के लिए एलिजिबल है। तो देखते हैं ऑप्शंस को। 25 वर्ष यदि वह राज्यसभा का सदस्य है तो ये वाला गलत हो जाएगा, 25 वर्ष में राज्यसभा ज्वाइन ही नहीं कर सकता। 25 वर्ष यदि लोकसभा का सदस्य है तो ये वाला ऑप्शन आपका सही है। और भी देखते हैं, 30 वर्ष यदि वह राज्यसभा का सदस्य है तो ये वाला ही ऑप्शन सही है।
तीस वर्ष यदि वह लोकसभा का सदस्य है तो लोकसभा का सदस्य बनने के लिए पच्चीस वर्ष में ही ज्वाइन हो जाता है, तीस वर्ष तक वेट करने की कोई ज़रूरत नहीं है, इसलिए दूसरा वाला या चौथा वाला ऑप्शन गलत है। अब बचते हैं यहाँ पर दो ऑप्शन, तो इनमें सही कौन सा है? तो इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर हो जाएगा आपका बी वाला, न्यूनतम पूछा है ना यहाँ पर। अगला क्वेश्चन था हमारा, 2013 में प्रक्षेपित किया गया भारत का पहला विशेष रक्षा उपग्रह निम्नलिखित में से कौन सा है? G sat seven, G sat six, INSAT four B या कल्पना वन। तो इसका जो राइट आंसर था जी सैट सेवन को लॉन्च किया गया था 2013 में। यह एक डिफेंस सैटेलाइट था। जी सैट का मतलब क्या होता है? जियो स्टेशनरी सैटेलाइट। और इनसैट का मतलब क्या होता है? Indian national satellite. आई का मतलब इंडियन, एन का मतलब नेशनल और सैट का मतलब सैटेलाइट। और कल्पना वन देख रहे हैं ना जो आप, ये एक मेट्रोलॉजिकल सैटेलाइट था, यानी कि मौसम विज्ञान के लिए। ये भारत की जो अंतरिक्ष यात्री थी कल्पना चावला, उनके नाम पर रखा गया था। हालांकि इस इस सैटेलाइट के लॉन्च के एक साल बाद ही उनकी डेथ हो गई थी। इसको लॉन्च किया गया था 2002 में और 2003 में उनकी अंतरिक्ष से वापसी आते समय उनकी मौत हो गई थी कोलंबिया शटल में। तो बहुत दुखद घटना थी वो हम लोग के लिए। अगला क्वेश्चन था हमारा, महिलाओं ने पहली बार वर्ष कितने में ओलंपिक खेलों की सभी प्रतिस्पर्धाओं में भाग लिया? तो बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। ये लिया था आपका 2012 में। इससे पहले भी फीमेल्स पार्टिसिपेट करती थी, लेकिन वो कुछ फॉर्मेट्स को छोड़कर, गेमों के कुछ फॉर्मेट्स को छोड़ दिया करती थी। लेकिन 2012 में क्या हुआ, 2012 में खेल का कोई भी फॉर्मेट हो, सब में फीमेल्स ने हिस्सा लिया था। उसका ये वाला राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन हमारा, बाह्य अंतरिक्ष में यात्रा करने वाला प्रथम मानव कौन था? तो प्रथम थे आपके मेजर यूरी गागरिन, और बाकी जो तीन दिए गए हैं ये सब आपके हैं। नील आर्मस्ट्रॉन्ग चंद्रमा पर कदम रखने वाला पहला आदमी, बज एल्ड्रिन जो हैं वो चंद्रमा पर दूसरे ऐसे व्यक्ति जिन्होंने कदम रखा था, और इन दोनों के साथ एक और आदमी गया था जो बाहर ही बाहर चंद्रमा की कक्षा में फ्लाइट उड़ा रहा था, नहीं तो फिर उनको वापस कौन लेके आता, वो था माइकल कॉलिंस। और जो जॉन ग्लेन हैं ये भी आपके एक बहुत ही फेमस एस्ट्रोनॉट हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारतीय बाघों की घटती आबादी के संरक्षण के लिए शुरू की गई भारत की सर्वाधिक प्रसिद्ध वन्यजीव संरक्षण परियोजना प्रोजेक्ट टाइगर कौन से साल शुरू किया गया था? प्रोजेक्ट टाइगर शुरू किया गया था 1973 में इंदिरा गांधी के कहने पर। किसने शुरू किया था? कैलाश श्रृंखला ने। अगला क्वेश्चन है हमारा, ब्रह्मपुत्र नदी निम्नलिखित में से किस देश से होकर प्रवाहित नहीं होती है? चीन, बांग्लादेश, भारत या नेपाल? तो नेपाल से प्रभावित नहीं होती है। चीन यानी कि तिब्बत वाले इलाके से निकलती है, वहाँ इस नदी को सांगपो के नाम से जाना जाता है और फिर भारत में प्रवेश करती है, असम में से दिहांग नदी के नाम से जाना जाता है, और फिर बांग्लादेश में जब ये प्रवेश करती है तो इसे जमुना के नाम से जाना जाता है, और गंगा के साथ मिल जाने पर दोनों गंगा और ब्रह्मपुत्र को पद्मा के नाम से जाना जाता है। अगला हमारा क्वेश्चन पॉलिटी से है, भारतीय संविधान में उल्लिखित आपातकालीन प्रावधान किस देश के संविधान से लिए गए हैं? तो सिंपल क्वेश्चन था, ऐसे क्वेश्चन लगभग हर एग्जाम में पूछे जाते हैं, ये काफ़ी कॉमन क्वेश्चन होते हैं।
तो आपातकालीन प्रावधान किस देश से लिए गए हैं? जर्मनी के संविधान से। और यूएसए से क्या लिया गया है? यूएसए से उपराष्ट्रपति का पद लिया गया है, महाभियोग का सिद्धांत लिया गया है, यूनाइटेड किंगडम यानी कि ब्रिटेन से संसदीय प्रणाली ली गई है, एकल नागरिकता ली गई है और कनाडा से संघीय शासन प्रणाली ली गई। इस, इस बात को आप बिल्कुल विशेष रूप से ध्यान रखिए कि भारत की जो संघीय शासन प्रणाली है वो कनाडा के संविधान से ली गई है, ना कि यूएसए के संविधान से। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित भारतीय राज्यों में से किसमें केसर की खेती की जाती है? जम्मू एंड कश्मीर, उत्तर प्रदेश, असम या सिक्किम। तो केसर की खेती करने वाला एकमात्र भारतीय राज्य कौन सा है? जम्मू कश्मीर। अब ये राज्य नहीं है, इसको यूटी बना दिया गया है। अगला है हमारा, निम्नलिखित में से किस जर्मन वैज्ञानिक ने एक्स किरणों की खोज की थी? तो बहुत सिंपल क्वेश्चन है, किसने की थी? विलियम रॉन्टजन ने की थी। यहाँ पर ये विलियम रॉन्टजन लिखा हुआ है, इनका इंग्लिश वर्जन कहीं कहीं पे विलियम रॉन्टजन लिखा रहता है। अगला है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा जल प्रदूषण का कारण नहीं है? समुद्री डंपिंग बिल्कुल होता है जल प्रदूषण, घर का कचरा बिल्कुल होगा, तट पर मछली पकड़ने से नहीं होगा, और तेल फैल जाएगा समुद्र में तो भी जल प्रदूषण होगा, क्योंकि तेल फैल जाने से समुद्री जीव मर जाते हैं। अगला है हमारा, स्वतंत्रता से पूर्व निम्नलिखित में से कौन सी एक फ्रांसीसी कॉलोनी नहीं थी? तो क्वेश्चन होना चाहिए था कौन सी एक फ्रांसीसी कॉलोनी थी, तो इसका राइट आंसर हो जाता फ्रांसीसी कॉलोनी थी पुदुचेरी। इसलिए इस क्वेश्चन में क्या था, इस क्वेश्चन में डिस्क्रिपेंसी थी, यहाँ पर उन्होंने साफ साफ बताया है। For this question discrepancy is found in question answer, so the question is ignored for all the candidates. अगला है हमारा, पशुओं की ज़्यादातर प्रजातियां किसके कारण लुप्तप्राय हो रही हैं? आवास विखंडन, अम्ल वर्षा, अत्यधिक शिकार या पानी की कमी। तो इसमें से दो ऑप्शन तो वैसे ही गलत हो जाते हैं, अम्ल वर्षा से तो नहीं होंगी, भगवान उनकी चमड़ी काफ़ी मोटी बना के भेजता है धरती पर, और पानी की कमी से भी नहीं मरते हैं इतने ज़्यादा। ज़्यादातर किसके कारण मरते हैं? या तो अत्यधिक शिकार के कारण मरेंगे या आवाज़ विखंडन के कारण मरेंगे। तो इसमें से राइट आंसर कौन सा हो जाएगा हमारा? तो राइट आंसर जब भी ऐसा आपका टाई की स्थिति फंस जाए तो आप समझिए इनमें से जो पहले ऑप्शन पे, इनमें से जो पहले नंबर पे दिया रहेगा वही वाला राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर आवाज़ विखंडन हमारा राइट आंसर हो जाएगा। और इस सेट का लास्ट क्वेश्चन है, मूल तत्वों की आवर्त सारणी सबसे पहले किसने बनाई थी? किसने बनाई थी? मेंडलीफ ने बनाई थी ना सबसे पहले, तो ये वाला राइट आंसर हो जाएगा। और उसके बाद 1916 में आधुनिक आवर्त सारणी किसने बनाई थी? हेनरी मोजले ने बनाई थी। कि the process when the computer is switched on and the operating system gets loaded from the hard disk to main memory is called, क्या कहलाता है? जब हम कंप्यूटर को ऑन करते हैं और आपका ऑपरेटिंग सिस्टम हार्ड डिस्क से डाटा को लेता है वो कहलाता है बूटिंग। तो ए वाला कौन, तो ए वाला ऑप्शन इसका सही था। तो ए वाला ऑप्शन इसका सही था, किस स्थान पर दिया हुआ है? दूसरे नंबर पर दिया हुआ है। और देखते हैं gk क्वेश्चन को।
Which Indian won the 2014 Nobel Prize for Peace? किसने जीता था 2014 का शांति नोबेल प्राइज? कैलाश सत्यार्थी ने जीता था। किसके साथ जीता था? पाकिस्तान की मलाला यूसुफजई के साथ। अगला क्वेश्चन हमारा, who was the first president of the Indian National Congress? Indian National Congress का पहला अध्यक्ष बताना है आपको। सबको पता रहता है व्योमेश चंद्र बनर्जी थे पहले अध्यक्ष। और जो आपका दिया गया है एलन ऑक्टोवियन ह्यूम, ये कांग्रेस के संस्थापक थे। और एक चीज़ से आप कभी भी मत कंफ्यूज होइए, इंडियन नेशनल कांग्रेस के जो पहले अध्यक्ष हैं वो हैं डब्ल्यू सी बनर्जी। और भारतीय संविधान सभा के पहले अध्यक्ष कौन है? सच्चिदानंद सिन्हा हैं। अगला है हमारा, in 2013 the first women to be elected as the president of the South Korea. ये करंट का क्वेश्चन है, अब तो हमारे लिए यूजफुल नहीं है, तो आंसर जान के क्या करेंगे, इसको स्किप करिए। अगला हमसे पूछा गया था Mughal empire was founded by, कितना सिंपल है, किसने फाउंड किया था? बाबर ने फाउंड किया था। अगला हमसे क्वेश्चन पूछा गया था the oldest oil field in Asia is located in, Asia की सबसे पुराना तेल क्षेत्र कौन सा है? यह है आपका असम का डिगबोई ऑयल फील्ड, एशिया का सबसे पुराना और भारत का सबसे पुराना ऑयल फील्ड है जो अभी तक वर्क कर रहा है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which of the following is false, the sound waves are, कौन सी वेव्स हैं? लॉन्जिट्यूडनल वेव्स तो होती ही हैं और वो मैकेनिकल वेव्स तो होंगी जब लॉन्जिट्यूडनल हैं तो, क्योंकि लॉन्जिट्यूडनल के ही दो टाइप में बांटा गया है, ट्रांसवर्स और लॉन्जिट्यूडनल। और प्रेशर वेव्स भी होती हैं साउंड वेव, बस इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स नहीं होती साउंड वेव। तो यही वाला आपका राइट आंसर था इसका। अगला हमसे क्वेश्चन पूछा गया था, बहुत सिंपल क्वेश्चन था, how many bones does a new born baby have? नए पैदा हुए बच्चे में कितनी हड्डियाँ होती हैं? नए पैदा बच्चे में हड्डियाँ होती हैं 350। और वयस्क मनुष्य में कितनी होती हैं? 206 हड्डियाँ होती हैं। अगला था ओलंपिक से related question, which country build the world's next stadium for 2008 summer Olympic? 2008 के समर ओलंपिक के लिए किस देश ने चिड़िया के घोंसले के आकार का स्टेडियम बनाया था? तो 2008 का कहाँ हुआ था ये पता होगा तो आप आसानी से कर ले जाएंगे। 2008 के ओलंपिक को बीजिंग ओलंपिक के नाम से भी जाना जाता है। तो किसने बनाया होगा इसको? इसको बनाया होगा चाइना ने। ये पूरा जो स्टेडियम है स्टील का बना हुआ है और ये भूकंप रोधी स्टेडियम है। अगला है हमारा, which of the following colour light has the lowest frequency? आपको सबसे कम आवृत्ति वाला कलर बताना है, तो सबसे कम हो जाएगा आपका, जिसकी वेवलेंथ सबसे ज़्यादा होगी उसकी फ्रीक्वेंसी सबसे कम होगी, इसलिए रेड वाला आपका सही हो जाएगा। रेड कलर की फ्रीक्वेंसी सबसे कम होती है। अगला है हमारा, the only non metal which is liquid at room temperature. आपको बताना है जो रूम टेम्परेचर पर कौन सा ऐसा नॉन मेटल है जो लिक्विड फॉर्म में रहता है। तो नॉन मेटल में तो आपका एक ही है, ब्रोमीन। और अगर बात की जाती है इसे क्वेश्चन में मेटल की तो आपका कौन सा सही हो जाता? आपका सही हो जाता मरकरी यानी कि पारा।
अगला है हमारा Manch is the folk dance from, कहाँ का है मांच फोक डांस? मांच है आपका मध्य प्रदेश का। और हरियाणा का फोक डांस कौन सा है? हरियाणा का है फाग है, घूमर। केरल का है फोक डांस कोलियट्टम। और असम का फोक डांस सब लोग जानते हैं बिहू है। अगला क्वेश्चन है हमारा, ये करंट से रिलेटेड क्वेश्चन था, एग्जाम में पूछा गया था। Which of the following insecticide harmful effect came under media attention when health issue in Kerala were publicised. तो आपको बताना है कि इनमें से कौन सा ऐसा कीटनाशक है जो हमारे स्वास्थ्य के लिए हार्मफुल है। इस बात को जब मीडिया ने न्यूज़ में लाया तो इस बात का पता चला था। तो इसका जो राइट आंसर है वो है एंडोसल्फान, हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही हानिकारक होता है इंसेक्टिसाइड। तो ये करंट का क्वेश्चन है, मतलब करंट के भी क्वेश्चन आपको इस तरीके से gk में मिक्स करके पूछ देता है। अगला आपसे पूछा गया था choose the one which is different from the odd of the following. आपको इनमें से डिफरेंट चुनना था। एल्यूमिनियम, आयरन, कॉपर या ब्रास में से जो आपका डिफरेंट है वो है ब्रास, क्योंकि ब्रास एक अलॉय है यानी कि मिश्र धातु पीतल होता है, और एल्यूमिनियम, आयरन और कॉपर बाकी सब एलिमेंट हैं। अगला है हमारा in 1981 ISRO launched India's first geostationary satellite is called, क्या कहलाता है? आर्यभट्ट, एप्पल, भास्कर सेकंड या इनसेट फर्स्ट बी। तो 1981 में फर्स्ट जियोस्टेशनरी सैटेलाइट लॉन्च किया था इसरो ने, वो किया था एप्पल। और एप्पल के बाद किया था आपका भास्कर सेकंड। और सबसे पहला 1975 में कौन सा किया था? आर्यभट्ट किया था। और इनसेट को तो आप जानते ही हैं, इंडियन नेशनल सैटेलाइट इसका फुल फॉर्म है। अगला पूछा गया था आपसे which of the following was the first antibiotic discovered by Alexander Fleming in 1928। तो बहुत हलवा क्वेश्चन है। अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने क्या खोजा था? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने पेनिसिलिन यानी कि पहला प्रतिजैविक खोजा था। नेक्स्ट है हमारा which of the following act under the Indian constitution is described by article 21 A. Article 21 A में बताया गया है कि 6 से 14 साल के जो बच्चे हैं उनके लिए शिक्षा अनिवार्य है, तो इसमें राइट टू एजुकेशन बताया गया है। नेक्स्ट हमारा which of the following monuments built by Muhammad Quli Qutb Shah. Quli Qutb Shah ने क्या बनवाया था? कुली कुतुब शाह ने बनवाई थी हैदराबाद की चार मीनार। और अलाई मीनार किसने बनवाई थी? अलाई में छुपा हुआ है अलाई, तो अलाउद्दीन खिलजी ने बनवाया था इसको। और फतेह बुर्ज किसने बनवाया था? फतेह बुर्ज सिखों के द्वारा बनवाया गया एक मीनार है। इसको फतेह शब्द मतलब होता है विजय, तो बंदा बहादुर ने मुगल सेना पर विजय पाई थी तो उसके प्रतीक के रूप में बनवाया गया था इसको। और कुतुब मीनार किसने बनवाई थी? कुतुब मीनार बनाई थी कुतुबुद्दीन ऐबक ने। और इसको पूरा किसने करवाया था? इल्तुतमिश ने। और दूसरी बार इसको पूरा किसने करवाया था? फिरोज शाह तुगलक ने, जब ये एक मंजिल इसकी बिजली से टूट गई थी तब। अगला हमसे क्वेश्चन पूछा गया था which of the following is not an example of word processor. I B M Lotus Symphony, Microsoft Word, Google Docs. तो ये जो तीनों हैं वो आपका वर्ड के रूप में काम करते हैं। गूगल डॉक्स भी आप जानते हैं बिल्कुल वर्ड की तरह होता है। और ये लोटस सिम्फोनी ये भी आई बी एम कंपनी के द्वारा बनाया गया सॉफ्टवेयर है, ये भी वर्ड की तरह ही काम करता है। इनमें से जो साफ साफ आपको अगर तीन ये भी नहीं पता हो तो आप इसको पहचान सकते हैं कि माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल है वो वर्ड की तरह नहीं होता है। तो यही वाला इसका राइट आंसर था, डी वाला। अगला क्वेश्चन था स्पोर्ट्स से रिलेटेड gk थी, how high is the badminton net at the centre.
सेंटर में कितना ऊंचा होता है बैडमिंटन का नेट? तो थोड़ा सा ये टफ क्वेश्चन हो गया, क्योंकि स्पोर्ट्स से रिलेटेड तो हम इतना नहीं पढ़ते हैं डीपली। इस तरह क्वेश्चन आए तो आप स्किप भी कर सकते हैं उसको, इस पर ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना चाहिए क्योंकि आप इसमें तुक्का नहीं लगा सकते। फिलहाल इसका जो राइट आंसर है वो है पाँच फीट। अगला क्वेश्चन आपसे कंप्यूटर से रिलेटेड पूछा गया था, the operating system Unix is a trademark of, मतलब किसका ट्रेडमार्क है? ये है आपका बेल लेबोरेटरीज का। और इसी तरीके से एक और क्वेश्चन आपसे पूछ लिया गया, थोड़ा सा टफ था ये भी। First large scale electrical air conditioning was invented and used by 1902, किसके द्वारा बनाई गई थी पहले इलेक्ट्रिकल एसी? तो इसका जो राइट आंसर है वो है बिलिस कैरियर द्वारा बनाई गई थी। तो थोड़ा सा टफ क्वेश्चन हो जाता है, हम लोग इतना डीपली नहीं पढ़ते हैं अब इस कार के बारे में। अगला क्वेश्चन है हमारा, सिंपल क्वेश्चन था ये, which of the following is the most common kidney stone forming compound. तो किडनी स्टोन किससे बनता है? ये बनता है कैल्शियम ऑक्जेलेट से। अगला क्वेश्चन हमारा करंट से रिलेटेड पूछा था आपसे, in 2015 underground glacier of frozen water were discovered on, ये मिले थे मार्स पर। अगला आपसे वर्ल्ड हिस्ट्री का क्वेश्चन पूछ लिया गया, which leader adopted Orthodox Christianity as the official religion of Russia. इसमें से किस रसिया के नेता ने ऑर्थोडॉक्स क्रिश्चियनिटी को रसिया के धर्म के रूप में स्वीकार किया था? ये था Vladimir the great. World history का था, थोड़ा सा टफ क्वेश्चन है, आप चाहें अगर तो इस, इसको एग्जाम में स्किप कर सकते हैं, ज़्यादा टाइम वेस्ट करने से कोई मतलब नहीं है। तो ऐसे क्वेश्चन पे टाइम वेस्ट करने से अच्छा है आप पूरे पेपर पर एक बार सरसरी नज़र मार लें, क्या पता सिंपल सिंपल क्वेश्चन आपके पेपर के लास्ट में दिए गए हों। अगला है हमारा, on an average how many taste bud are present in human tongue. मानव की जीभ में कितने टेस्ट बड होते हैं? आपके होते हैं 2000 से लेके 8000। और ह्यूमन की जो जीभ होती है वो भी चार हिस्सों में बटी हुई थी है। आगे का जो हिस्सा होता है वो कड़वे का अनुभव करता है, पीछे का हिस्सा होता है वो अनुभव करता है मीठे का, और जो साइड किनारों के हिस्से होते हैं वो अनुभव करता है खट्टे स्वाद का। तो बीच का जो हिस्सा होता है वो न्यूट्रल होता है, इसमें कोई भी स्वाद महसूस नहीं होता है। तो इन जो हिस्सों में टेस्ट बड्स होते हैं यानी कि स्वाद कलिकाएँ, वो होती हैं 2000 से लेके 8000 तक। अगला है हमारा father of Indian space programme is, भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम के पिता आपको बताना है। भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम के कौन थे? डॉक्टर विक्रम साराभाई। और भारतीय परमाणु विज्ञान के कौन थे? होमी जहांगीर भाभा थे। और doctor A P J Abdul Kalam हैं, इन्हें मिसाइल मैन ऑफ इंडिया कहा जाता है। डॉक्टर के कस्तूरी रंगन हैं, ये भी इसरो के चीफ रहे हैं और अभी जो हाल में न्यू एजुकेशन पॉलिसी आई है उसके भी ये चीफ थे। प्रोफेसर सतीश धवन, तो इन्हीं के नाम पर सतीश धवन स्पेस सेंटर बनाया गया है आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा में। और साइंस का एक क्वेश्चन पूछा गया था, काफ़ी सिंपल था, the filament of a light bulb is made up of, किसका बना होता है फिलामेंट? ये बना होता है टंगस्टन का।
अगला क्वेश्चन हमारा है, who among the following became the first tourist to space by spending twenty million dollar for eight days in orbit. आपको बताना है पृथ्वी की कक्षा में केवल आठ दिनों के लिए बीस मिलियन पे करने वाला कौन सा प्रथम अंतरिक्ष पर्यटक है? तो विश्व प्रसिद्ध है वो, वो है आपका डेनिस टीटो। अगला क्वेश्चन साइंस का था, what is C twelve H twenty two O eleven is also known for. ये किसका फॉर्मूला है? ये फॉर्मूला तो आप जानते ही शुगर का है, सुक्रोज का फॉर्मूला होता है ये। अगला क्वेश्चन है हिस्ट्री का, the national song of India was composed by. Bharat का राष्ट्रीय गीत किसने लिखा था? राष्ट्रीय गीत लिखा था बंकिम चंद्र चटर्जी ने। इनका जो उपन्यास था आनंद मठ, उसमें इन्होंने लिखा था। और रविन्द्रनाथ टैगोर ने लिखा था राष्ट्रीय गान जनगण मन। और पिंगली वेंकैया ने क्या किया था? इन्होंने भारत का राष्ट्रीय ध्वज बनाया था। अगला है हमारा, which of the following is not an effect of noise pollution. इनमें से कौन सा नहीं है जो ध्वनि प्रदूषण का इफेक्ट है? डेथ ऑफ एनिमल्स बिल्कुल हो सकती है, जो छोटे छोटे जीव जंतु होते हैं वो नॉइज पॉल्यूशन के कारण मर सकते हैं, तो ये वाला ऑप्शन आपका सही नहीं है, नॉट बताना है ना आपको। और टिनिटस बिल्कुल हो सकता है, टिनिटस का मतलब होता है कानों में ध्वनि सुनाई देना, गूंज की, तो ये वाला भी आपका हो सकता है। और हाइपरटेंशन यानी कि हाई ब्लड प्रेशर, ये भी हो सकता है आपका कॉज। ओजोन डिप्लीशन नहीं हो सकता है नॉइज पॉल्यूशन से जी, तो यही वाला इसमें आपका राइट आंसर था। लास्ट क्वेश्चन है इसमें हमारा, which of the following popular tourist destination of India were built in 1911 to commemorate the visit of King George fifth and Queen Mary. यानी कि किंग जॉर्ज पंचम और क्वीन मैरी जब भारत आए थे 1911 में, तो उसकी यादगार के लिए किसे बनाया गया था? ये बनाया गया था गेटवे ऑफ इंडिया को मुंबई में, जबकि जो इंडिया गेट है वो आपका दिल्ली में है। ये बात आप ध्यान रखिए, दोनों का नाम सेम है, आपको कंफ्यूज कर सकता है। The make in India logo made up of what, किसका बना है मेक इन इंडिया लोगो? आपने देखा होगा जो मेक इन इंडिया का लोगो है वो एक शेर है, और वो बना हुआ किसका है? वो बना हुआ है गियर्स का। कॉक्स का मतलब होता है दांतेदार पहिया, यानी कि दांतेदार पहियों का मिलकर बना हुआ है वो। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग, how do Indian celebrate Holi. Bharat के लोग कैसे मनाते हैं होली को? बहुत सिंपल पूछ दिया, एक दूसरे पर कलर फेंक के मनाते हैं, by throwing coloured powder and water on each other. Next है हमारा, in Indian sport what does H I L stand for. देखिए इस सेट में फिर से आपसे फुल फॉर्म से एक क्वेश्चन पूछ दिया, फुल फॉर्म से एक दो क्वेश्चन हर सेट में पूछे ही जा रहे हैं। तो एच आई एल का फुल फॉर्म होता है हॉकी इंडिया लीग। नेक्स्ट हमारा एक बुक से related, Malgudi Days is based on the works of which Indian writer. किसके द्वारा लिखी गई है ये? आर के नारायण द्वारा लिखी गई है। बहुत ही फेमस पुस्तक है, हर एग्जाम में आपसे इससे क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। नेक्स्ट है हमारा, at what time did India gain independence on 15 August 1947। तो बहुत सिंपल पूछ लिया, कब पाई थी भारत ने स्वतंत्रता? 15 अगस्त 1947 को आधी रात में पाई थी। इस पर जवाहरलाल नेहरू ने एक भाषण भी दिया था कि मध्यरात्रि में जब पूरी दुनिया सो रही होगी तो भारत अपनी नई आज़ादी के लिए जाग रहा होगा। तो बहुत ही फेमस स्पीच है उनका। तो ये क्वेश्चन भी बहुत सिंपल था, इसका राइट आंसर था मिडनाइट।
नेक्स्ट है हमारा what are the science और art of designing and accelerating projectiles so as to achieve a desired performance called. ऐसी कौन सी आर्ट या साइंस होती है जिसके थ्रू हम प्रोजेक्टाइल को इस तरीके से डिजाइन करें कि हमें अपना डिजायर्ड लक्ष्य प्राप्त हो जाए। तो देखिए ये होती है आपकी बैलिस्टिक मिसाइल। बैलिस्टिक मिसाइल को इस तरीके से डिजाइन किया जाता है कि जो आपका प्रोजेक्टाइल होता है उसका पथ वो डिजायर्ड तरीके से, या मान लीजिए हमारा यहाँ पर टारगेट है तो बैलिस्टिक मिसाइल यहाँ से छोड़ी जाएगी, वो सीधी जाके टारगेट को ही नष्ट करेगी। तो ये आपकी टेक्निक होती है बैलिस्टिक मिसाइल बनाना। तो उसमें कहाँ है आपका बैलिस्टिक, ये फर्स्ट ऑप्शन पे आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट हमसे पूछा गया था what does W LAN stand for. तो लैन का फुल फॉर्म तो होता है लोकल एरिया नेटवर्क, और जब उसमें डब्ल्यू जुड़ जाता है तो क्या हो जाता है, wireless local area network. Next हमारा what does bicameral legislature means. बहुत सिंपल पूछ लिया, बाई कैमरल का क्या मतलब होता है, ऐसा विधानमंडल जिसमें दो सदन हो। तो दो वाला ऑप्शन कहाँ है, the legislature are divided into two separate assemblies, बिल्कुल ये वाला सही हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा साइंस से related, which is the most abundant combustible natural gas. निम्नलिखित कौन सी, निम्नलिखित में से कौन सी गैस है जो प्रचुर मात्रा में उपलब्ध है, दहनशील भी है। इनमें से जो प्रोपेन, एथेन और ब्यूटोन है, इनकी तो बहुत कमी है नेचुरल गैस की, जबकि जो मीथेन है मार्स गैस, वो पृथ्वी पर अधिक मात्रा में उपलब्ध है इनके मुकाबले। नेक्स्ट है हमारा which among the following is the largest fresh water lake in India. कौन सी है largest fresh water? Largest fresh water है आपकी जम्मू कश्मीर में वुलर झील। नेक्स्ट है हमारा what are vivipara, vertebrate that are born live, type of cactus, type of algae, a mollusc. तो ये थोड़ा सा टफ क्वेश्चन है, अगर आपको कोई भी आइडिया नहीं है तो इस तरीके क्वेश्चन को आप छोड़ सकते हैं एग्जाम में। फिलहाल इसका जो राइट आंसर है बीबी पैरा होते हैं, वर्टिब्रेट्स होते हैं। नेक्स्ट है हमारा what is limerick, a type of limestone, a form of poetry mostly in five lines, a type of theatre play, a type of bird game, a type of bird game. तो फिर से आपको इस क्वेश्चन में फंसाने की कोशिश की जा रही है। तो इसका जो राइट आंसर है लाइमरिक होती है अंग्रेजी की एक ऐसी कविता जो पांच लाइन में लिखी गई हो और थोड़ी सी मतलब ये मॉकरी टाइप की कविता होती है, हंसी मजाक वाली। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर था बी वाला। अगर इसमें आपको आइडिया नहीं है लाइमरिक क्या होता है तो आप इसमें तुक्का नहीं मार सकते। नेक्स्ट है हमारा whose quote is in practice of tolerance one's enemy is the best teacher. किसका कथन है कि अगर आपको सहिष्णुता की प्रैक्टिस करनी है तो आपका दुश्मन ही आपका बेस्ट शिक्षक हो सकता है। तो ये फेमस कथन है दलाई लामा का। नेक्स्ट है हमारा what is सिग्मो। तो देखिए फिर से आपको फंसाने की कोशिश की गई, सिग्मो क्या है, अगर आपको आइडिया नहीं है तो आप बिल्कुल भी इसका सही आंसर नहीं लगा सकते, और ऐसे क्वेश्चन में तुक्का तो आपको बिल्कुल भी काम नहीं करता है। फिलहाल इसका जो राइट आंसर है सिग्मो है, वो गोवा का एक त्यौहार है, हिंदुओं का फेस्टिवल है, तो इसमें हमारा पहला वाला राइट आंसर हो जाएगा a Goa spring festival. Next हमारा in computer, what does Yosemite, Mavericks, mountain lion, lion, snow leopard, leopard, tiger, panther. कुल मिला के आपको इतना बताना है ये सब किसके लिए प्रयोग होते हैं कंप्यूटर में। तो ये सारे वर्जन्स हैं किसके, जिस पर हमारा एप्पल काम करता है, versions of Mac O X.
नेक्स्ट है हमारा LIGO, laser interferometer observatory was recently in news. क्यों थी ये न्यूज़ में? ये न्यूज़ थी डिस्कवरी ऑफ ग्रेविटेशनल वेव्स के कारण। इन्होंने बताया है कि दो पदार्थों के बीच में अगर ग्रेविटेशन लग रहा है तो वो इसलिए लग रहा है क्योंकि उनके बीच आपका ग्रेविटॉन का यानी कि ग्रेविटेशनल वेव्स का लगातार आदान प्रदान हो रहा है। नेक्स्ट है हमारा in which century did Portuguese merchant first landed Goa. Goa में प्रथम जो पुर्तगाली यात्री था वो किस शताब्दी में आया था? प्रथम पुर्तगाली यात्री था वास्को दा गामा, वो आया था चौदह सौ अंठानवे में। तो कौन सी शताब्दी हो गई आपकी? फिफ्टीन सेंचुरी हो गई। नेक्स्ट क्वेश्चन है in 1999 who was the prime minister of Pakistan who was overthrown by a military coup led by general Pervez Musharraf. तो 1999 में पाकिस्तान की आर्मी जिसको जनरल परवेज मुशर्रफ ने लीड किया था, उन्होंने किसका तख्ता पलट कर दिया था? उस समय कौन था प्राइम मिनिस्टर? उस समय थे नवाज शरीफ। ये कोई नई बात नहीं है, पाकिस्तान की आर्मी हमेशा ही अपना रौब जमाती रहती है सरकार पर और मौका पड़ने पर वो हाथ पकड़ के प्रधानमंत्री को कुर्सी से नीचे उतार देती है और खुद शासन करने लगती है। नेक्स्ट है हमारा what is oneirology the study of, यानी कि आपको बताना है जो ओनिरोलॉजी है वो किसके अध्ययन को कहते हैं। ओनिरोलॉजी कहते हैं सपनों के अध्ययन को, यानी कि ड्रीम्स वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट है हमारा which was the host city of first modern summer Olympic games held in 1896। 1896 में जो आपके मॉडर्न ओलंपिक हुए थे वो किस शहर में हुए थे? तो देखिए वैसे तो आपका जो ओलंपिक्स हैं वो 1776 बीसी से होते चले आ रहे हैं, लेकिन जो आपके मॉडर्न ओलंपिक हैं यानी कि मॉडर्न ज़माने के, वो हुए थे सबसे पहले अठारह सौ छियानवे में। कहाँ हुए थे? एथेंस में हुए थे। नेक्स्ट हमारा what is binary electronic sequence calculator, जिसको शॉर्ट में बेस्क कहते हैं, क्रिएटेड इन 1953। जो उन्नीस सौ तिरपन में बेस्क बनाया गया था वो इनमें से क्या था? इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर था, एनालॉगस कंप्यूटर था, डिजिटल कंप्यूटर था या बैंकर्स कैलकुलेटर था? तो ये था आपका डिजिटल कंप्यूटर। इसमें पहली बार वैक्यूम ट्यूब्स का प्रयोग किया गया था कंप्यूटर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the India's famous comic series started by Anant Pai called. Anant Pai द्वारा शुरू की गई फेमस कॉमिक सीरीज कौन सी है? तो इन्होंने शुरू किया था अमर चित्रकथा को, और अनंत पाई को प्यार से अंकल पाई के नाम से जाना जाता था। नेक्स्ट है हमारा what is the interstellar cloud of dust hydrogen helium and other ionized gas called. तो क्या कहलाता है? ये कहलाता है नेबुला, एक स्पेस का स्ट्रक्चर होता है ये। अगला है हमारा वेयर is the mosque अढ़ाई दिन का झोपड़ा। तो अढ़ाई दिन का झोपड़ा है अजमेर में। जब कुतुबुद्दीन ऐबक को रुकने के लिए जगह नहीं मिली थी तो उन्होंने अढ़ाई दिन के यानी कि ढाई दिन के अंदर ही झोपड़ी तैयार कर दी थी। दूसरा वाला आंसर हमारा सही हो जाएगा। नेक्स्ट है what is the official language of Bhutan. Bhutan की जो ऑफिशियल लैंग्वेज है वो क्या है? वो है आपकी जोंगखा लैंग्वेज।
नेक्स्ट है when did Sikkim become a state of India? तो सिक्किम कब बना था? 1975 में बना था, 36 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के थ्रू। तो इसमें पहला ऑप्शन हमारा सही है। नेक्स्ट है, रेलवे से रिलेटेड ही पूछ लिया उन्होंने, what does PNR stand for? PNR का क्या मतलब होता है? तो पीएनआर का फुल फॉर्म होता है passenger name and record. Next है, plus ninety one is the country calling code for which nation? तो मुझे नहीं लगता इससे सिंपल क्वेश्चन और कोई पूछा जा सकता है, ये है आपका इंडिया का। नेक्स्ट है, what plant has the scientific name Solanum tuberosum? तो ये होता है पोटैटो का। और टोमेटो का क्या होता है? टोमेटो का होता है सोलेनम लाइकोपर्सिकम। इसमें लाइकोपिन पाया जाता है ना, तो उसी बेस पे इसका नाम रखा गया सोलेनम लाइकोपर्सिकम। और पंपकिन का क्या होता है? पंपकिन का होता है कुकरबिटा। और ऑनियन का क्या होता है? ऑनियन का होता है एलियम सेपा। तो ये चार नाम आपसे बहुत पूछे जाते हैं एग्जाम में घुमा घुमा के। नेक्स्ट है, who is called India child surgeon? कौन सा व्यक्ति है जो इंडिया का चाइल्ड सर्जन कहलाता है? मतलब कम उम्र में ही इसने सर्जरी कर दी थी। ये है आपके आकृत प्राण जायसवाल। ये केवल सात साल के थे जब उन्होंने अपनी पहली सर्जरी की थी। तो कुछ लोग टैलेंटेड ही पैदा होते हैं। इनका जो आईक्यू लेवल है वो 146 है। नेक्स्ट है, name the intergovernmental organisation to promote international correlation. अंतर्राष्ट्रीय सहयोग को कौन बढ़ावा देता है? बहुत सिंपल है, यूएन देता है, यूनाइटेड नेशंस। नेक्स्ट है, what are the opposite of dharma? तो ये क्या हिंदी का क्वेश्चन पूछ लिया क्या रेलवे ने? फिलहाल इसका जो राइट आंसर है, धर्म का अपोजिट होता है अधर्म। नेक्स्ट है, who has never been a vice president of India? इनमें से कौन है जो कभी भारत का उपराष्ट्रपति नहीं बना? कौन नहीं बना? डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम नहीं बने। ये केवल भारत के राष्ट्रपति थे, जबकि बाकी तीनों लोग राष्ट्रपति होने के साथ साथ उपराष्ट्रपति भी रहे। नेक्स्ट है हमारा, what was the recently discovered hidden under ice in Antarctica? तो इसका राइट आंसर है a massive canyon system and lake. Canyon का मतलब होता है घाटी। एक बहुत बड़ी घाटी मिली है और झील मिली है बर्फ के नीचे, जो हाल ही में डिस्कवर किया गया था, यानी कि 2016 में। नेक्स्ट है, what are the gravitational force exerted on a mass called? क्या कहलाता है? वेट कहलाता है। क्योंकि जो आपका मास होता है ना एम, अगर उसमें ग्रेविटेशनल फोर्स को ऐड कर दिया जाए तो क्या बन जाता है आपका एम जी बन जाता है। और एम जी किसका फॉर्मूला होता है? एम जी होता है आपका वेट का फॉर्मूला। चौदह दिसंबर 2015 को जारी हुई मानव विकास सूचकांक रिपोर्ट के अनुसार भारत का स्थान कौन सा है? यानी कि आपको एच डी I के बारे में बताना था, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स के बारे में। तो 2015 से तो हमें मतलब नहीं है। अब 2019 में भारत का कौन सा स्थान रहा एच डी I में? तो 2019 में भारत का स्थान रहा था एच डी I में एक सौ सोलहवां।
और पहले स्थान पर कौन सा देश रहा है इसमें? पहले स्थान पर रहा सिंगापुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, जड़त्व या जिसे इनर्शिया कहते हैं का नियम किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? देखिए, जड़त्व का जो नियम है वो गति का प्रथम नियम भी कहलाता है। इसको किसने दिया था? आइजक न्यूटन ने दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारत वन रिपोर्ट 2015 के अनुसार कुल भौगोलिक क्षेत्र का कितने प्रतिशत हिस्सा वनों और वृक्षों से आच्छादित है? तो 2015 में जो था भौगोलिक क्षेत्र का वो था 24 परसेंट और 2019 की रिपोर्ट के अकॉर्डिंग कितना रह गया है ये? 2019 की रिपोर्ट के अकॉर्डिंग भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का मात्र 21 प्रतिशत ही वन है। अगला क्वेश्चन है हमारा, यूएसए का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? अमेरिका का कौन सा है राष्ट्रीय खेल? अमेरिका का है बेसबॉल। काफ़ी सिंपल था ये क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, आईसीसी के भ्रष्टाचार रोधी निगरानी दल के लिए नामित क्रिकेटर का नाम क्या है? तो देखिए, करंट का क्वेश्चन पूछ लिया गया था। इसका आंसर था राहुल द्रविड़ को नामित किया गया था आईसीसी के भ्रष्टाचार विरोधी जो दल होता है उसके लिए। और आईसीसी का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? आईसीसी का हेडक्वार्टर है दुबई में। अगला क्वेश्चन है हमारा, कंप्यूटर से पूछा गया था आपका, नेट तटस्थता या नेट न्यूट्रलिटी का क्या अर्थ है? तो यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए थे। वैसे रेलवे ने इस क्वेश्चन को गलत माना है। उन्होंने बताया कि इस क्वेश्चन में डिस्क्रिपेंसी के कारण ये सारे कैंडिडेट के लिए इग्नोर कर दिया गया है और इसका एक ही नंबर सारे कैंडिडेट को दिया जाएगा। तो रेलवे के हर एग्जाम में लगभग ऐसा होता है, दो से तीन क्वेश्चन ऐसे होते ही हैं जो रेलवे बाद में गलत प्रूव कर देता है कि वो क्वेश्चन ही सही नहीं था। अगला क्वेश्चन है हमारा, अल्फ्रेड नोबेल ने किसका आविष्कार किया था? ये वही अल्फ्रेड नोबेल हैं जिनके नाम पर नोबेल पुरस्कार दिया जाता है। इन्होंने आविष्कार किया था डायनामाइट का। और डायनामाइट कहाँ पर है? यहाँ पर ये है, देखिए, बारूद को ही डायनामाइट कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत का संविधान कब लागू हुआ था? बहुत सिंपल क्वेश्चन है, भारत का संविधान कब लागू हुआ था? 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ था और इसी दिन गणतंत्र दिवस मनाया जाता है। और भारत का संविधान कंप्लीट कब हो गया था बनके? तो कंप्लीट हो गया था 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। नेक्स्ट है हमारा, निम्नलिखित में से कौन भारतीय रेलवे के एक जोन को नहीं दर्शाता है? कौन नहीं दर्शाता है? देखते हैं। तो एस ई सी आर यानी कि साउथ ईस्ट सेंट्रल रेलवे, ये बिल्कुल जोन है। E C O R eastern coast railway, ये बिल्कुल भी सही है। N W R northern west railway, ये भी बिल्कुल सही है। और ई डब्ल्यू आर, तो ये कोई रेलवे जोन नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि इसमें देखिए ईस्ट भी आ गया है और वेस्ट भी आ गया है, तो ऐसी कोई दिशा तो होती नहीं जो ईस्ट वेस्ट दोनों तरफ हो, तो यही वाला इसमें रॉन्ग आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, बहुत सिंपल था, निम्नलिखित में से कौन सा समूह अन्य विकल्पों के संगत नहीं है? Twitter dot com, Facebook dot com, WhatsApp या यूट्यूब डॉट कॉम। तो कौन सा नहीं है? इसमें डॉट कॉम नहीं है व्हाट्सएप में। वैसे तो ये सब सोशल मीडिया हैं, लेकिन व्हाट्सएप में डॉट कॉम ना लगा होने के कारण यह अन्य विकल्पों से अलग है। या ऐसे भी कह सकते हैं आप कि बाकी तीनों की वेबसाइट है लेकिन व्हाट्सएप की कोई वेबसाइट नहीं है। इसको आपको चलाने के लिए अपने कंप्यूटर या मोबाइल में ऐप डाउनलोड करना पड़ता है।
अगला क्वेश्चन है हमारा, दादा भाई नौरोजी को गणित एवं भौतिकी विज्ञान के प्रोफेसर के रूप में कहाँ नियुक्त किया गया था? तो इनको नियुक्त किया गया था एल्फिंस्टन कॉलेज मुंबई में। और दादा भाई नौरोजी ऐसे पहले व्यक्ति थे जो ब्रिटिश संसद के सदस्य बने थे और इन्होंने ही धन के बहिर्गमन का सिद्धांत दिया था कि किस तरीके से अंग्रेज भारत के धन को ढो ढोकर इंग्लैंड ले जा रहे हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, तरल अवस्था से गैसीय अवस्था में रूपांतरण को क्या कहते हैं? साइंस का क्वेश्चन था, सिंपल है। तरल से गैस में बदलेगा तो होगा आपका बाष्पीकरण, और गैस से तरल में बदलेगा तो होगा इसका उल्टा, क्या होगा? संघनन होगा वहां पर। और ऊर्ध्वपातन तो आप जानते हैं, सबलिमाइजेशन, जिसमें जो आपका पदार्थ होता है वो ठोस से सीधे गैस में बदल जाता है, बीच की जो अवस्था होती है तरल वो प्राप्त नहीं करता है, सीधे ही आपका ठोस से गैस में बदल जाए तो उसको कहते हैं ऊर्ध्वपातन। और ऑक्सीडेशन तो आप जानते ही हैं, किसी भी पदार्थ में ऑक्सीजन के अणु जुड़ जाएं तो वो कहलाता है ऑक्सीकरण। अगला है हमारा, पृथ्वी के आकार की तुलना में निम्नलिखित में से बड़ा ग्रह कौन सा है? तो बड़ा ग्रह बताना है आपको, जानते ही हैं सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है, बृहस्पति ग्रह है। नेक्स्ट है हमारा, जेनेटिक इंजीनियरिंग के संबंध में भिन्न का पता लगाएं। इनमें से आपको डिफरेंट छांटना है। बीटी कॉटन, गोल्डन राइस, अम्फ्लोरा या भिंडी। तो देखिए ये जो तीन आपके ऑप्शन हैं ये आपके जेनेटिक इंजीनियरिंग द्वारा बनाए गए प्रोडक्ट्स हैं। बीटी कॉटन होता है, ये कपास की एक किस्म होती है, और गोल्डन राइस भी आपकी जेनेटिक एक कपास की किस्म होती है, चावल की। और अम्फ्लोरा ये आलू की एक जेनेटिक किस्म है, जबकि जो भिंडी है वो एक जेनेटिक किस्म नहीं है, एक नॉर्मल सब्जी होती है। नेक्स्ट हमारा, निम्नलिखित में से किसे पद्म भूषण पुरस्कार से सम्मानित नहीं किया गया? तो 2016 में पेपर हुआ था ये, तो 2016 का ही क्वेश्चन था, तो उस समय इसका राइट आंसर था सुनील गावस्कर को नहीं किया गया था। फिलहाल 2020 का हमें देखना है, 2020 में किसे किसे मिला है पद्म विभूषण? 2020 में मिला है मैरी कॉम को, सुषमा स्वराज को भी मिला है, अरुण जेटली को मिला है। कुल इस तरीके से टोटल सात लोगों को मिला है। मैं यहाँ पर दे दे रहा हूँ, आप वीडियो को पॉज करके देख लीजिए। अगला क्वेश्चन हमारा कंप्यूटर से रिलेटेड है। एम एस वर्ड में कौन सी कुंजी संयोजन का प्रयोग एक कार्य को पहला जैसे करने के लिए किया जाता है? बहुत सिंपल है, कंट्रोल जेड का यूज किया जाता है, और बाकी ये कंट्रोल we, control we का यूज किया जाता है पेस्ट करने में, और कंट्रोल एक्स का यूज किया जाता है कट करने में, और कंट्रोल वाई का यूज किसी में नहीं किया जाता है। अगला क्वेश्चन है हमारा, पानीपत रिफाइनरी किसके अंतर्गत आती है? तो पानीपत की जो रिफाइनरी है हरियाणा में वो आती है आईओसीएल के अंतर्गत, और आईओसीएल के अंतर्गत ही मथुरा की रिफाइनरी भी आती है। नेक्स्ट है हमारा, किस प्रक्रिया के द्वारा आहार नली में भोजन जाता है? तो ये जाता है आपका अंतर्ग्रहण यानी कि इंजेक्शन के द्वारा, और उसके बाद भोजन जाने के बाद पाचन होता है उसका, और उसके बाद होता है एसिमिलेशन। एसिमिलेशन का क्या मतलब होता है? भोजन से पोषक तत्वों को ग्रहण करना।
और सबसे लास्ट में होता है एलिमिनेशन। एलिमिनेशन का क्या मतलब होता है? निष्कासन। जो भी आपका एक्सक्रेटा वगैरह वेस्टेज बच गया है उसको निकाल दिया जाता है शरीर के द्वारा। नेक्स्ट हमारा 1971 से पहले भारत पाकिस्तान में किस वर्ष युद्ध हुआ था? तो 1971 से पहले क्या हुआ था? 1965 का हुआ था भारत पाक युद्ध। अभी तक चार हो चुके हैं, 1948 में, 1965 में, 1971 में और 1999 में कारगिल का। अगला हमारा कुष्ठ रोधी दिवस कब मनाया जाता है? तो कुष्ठ रोधी दिवस मनाया जाता है 30 जनवरी को। इसी दिन शहीद दिवस भी मनाया जाता है। अगला है हमारा, इनमें से किस देश में सबसे छोटे सिक्के को पैसा नहीं कहा जाता है? भारत में, पाकिस्तान में, नेपाल में या श्रीलंका में? तो देखिए रेलवे ने क्या चालाकी की, जैसे ही हमने ये याद कर लिया कि किस किस देश की मनी को रुपया कहा जाता है, यानी कि किस किस देश की मुद्रा रुपया है, तो अब इसने क्वेश्चन घुमा दिया। क्या कर दिया क्वेश्चन कि बताइए किस देश के रुपए का सबसे छोटा सिक्का पैसा नहीं होता है। अपने आप भारत में सबसे छोटा भाग क्या होता है? एक रुपए में सौ पैसे होते हैं। तो देखिए इसका जो राइट आंसर है, श्रीलंका का जो पैसा होता है वहाँ एक रुपये में सौ पैसे नहीं होते, वहाँ पर एक रुपये में सौ सेंट होते हैं। तो इसलिए यह वाला राइट आंसर आपका हो जाएगा। बाकी तीन जगह आपके एक रुपये में सौ पैसे होते हैं। नेक्स्ट है हमारा, भारत ने बारहवें दक्षिण एशियाई खेलों में कितने स्वर्ण पदक जीते थे? तो स्वर्ण पदक इसने जीते थे 188। आप कहेंगे इतने ज़्यादा स्वर्ण पदक कैसे जीत लिए इसने? तो देखिए ये है आपका दक्षिण एशियाई गेम। दक्षिण एशियाई गेम है यानी कि दक्षिण एशिया के ही जितनी कंट्रीज़ हैं वही शामिल होंगे। दक्षिण एशियाई कौन कौन सी कंट्री हैं? जैसे कि भारत, पाकिस्तान, नेपाल, भूटान, म्यांमार, बांग्लादेश, ये सब। तो इनको हराना तो भारत के लिए काफ़ी सिंपल है, इसलिए इसने 188 गोल्ड जीत लिए थे। टोटल जीते थे 308 पदक। और ये बारहवीं दक्षिण एशियाई खेल हुए थे असम के गुवाहाटी में। जबकि ओलंपिक में तो भारत का प्रदर्शन बहुत ही खराब रहा 2016 में, उसने एक भी स्वर्ण पदक नहीं जीत पाया था और ना ही 2012 में कोई स्वर्ण पदक जीता। अगला है हमारा, परमाणु विखंडन किसकी प्रक्रिया है? परमाणु रूपांतरण की, एक भारी परमाणु नाभिक के उपखंड हो जाने की। बिल्कुल यही वाला है, परमाणु विखंडन में एक भारी नाभिक दो हल्के नाभिकों में टूट जाता है। नेक्स्ट हमारा, भारत की जनगणना 2011 के अनुसार सबसे अधिक आबादी वाला राज्य कौन सा है? तो बहुत सिंपल है, सबसे अधिक आबादी किसकी है? उत्तर प्रदेश की है। और जो बिहार है वो सर्वाधिक जनघनत्व वाला राज्य है। नेक्स्ट है हमारा, यूनेस्को द्वारा भारत में विश्व धरोहर स्थलों की कुल संख्या कितनी चुनी गई है? तो ये 2016 के अकॉर्डिंग तो थी 32, लेकिन अब 2020 के अकॉर्डिंग 38 हो गई है टोटल। नेक्स्ट पूछा गया था आपसे, टॉक्सिकोलॉजी किसका अध्ययन है? किसका अध्ययन है? देखिए यहाँ पर छुपा हुआ है टॉक्सिकोलॉजी में टॉक्सिक, और टॉक्सिक क्या होता है? जहर होता है, तो जहर का अध्ययन टॉक्सिकोलॉजी कहलाता है। नेक्स्ट हमारा आईएसआई का पूरा नाम क्या है? देखिए फुल फॉर्म से आपके खूब क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। अभी तक हमने जितने भी पेपर किए हैं उनमें फुल फॉर्म से लगभग एक या दो क्वेश्चन तो हर शिफ्ट में पूछे ही गए हैं। यहाँ पर आईएसआई का फुल फॉर्म होता है, यहाँ पर आईएसआई का फुल फॉर्म होता है इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस। नेक्स्ट हमारा तवांग मठ कहाँ है? तवांग मठ कहाँ है? अरुणाचल प्रदेश में है तवांग मठ।
नेक्स्ट हमारा भारतीय संसद के संबंध में विषम का पता लगाएं। तो पॉलिटी का क्वेश्चन था, इनमें से बताना है कौन सा है जो ऑड है। यहाँ पर संसद के सत्रों के बारे में दिया गया है। संसद के होते हैं तीन सत्र, कौन कौन से? एक होता है बजट सत्र, एक होता है मानसून सत्र और तीसरा होता है शीतकालीन सत्र। ये ग्रीष्म सत्र नाम से कोई भी सत्र नहीं होता है। नेक्स्ट हमारा निम्नलिखित में से कौन सा प्रोग्रामिंग भाषाओं के समूह का सदस्य नहीं है? बताना है आपको कौन सी इनमें से प्रोग्रामिंग भाषा नहीं है। तो असेंबली लैंग्वेज बिल्कुल होती है। पी ओ पी थ्री ये नहीं है क्योंकि ये इंटरनेट का पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल है। इसका फुल फॉर्म पी ओ पी का फुल फॉर्म है पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल। इसके थ्रू ईमेल वगैरह भेजा जाता है। जबकि सी प्लस प्लस और जावा ये भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका बी वाला। नेक्स्ट है भारत में श्वेत क्रांति का जनक, फादर ऑफ वाइट रेवोल्यूशन किसे जाना जाता है? किसे जाना जाता है श्वेत क्रांति का जनक? वर्गीज कुरियन को जाना जाता है। और हरित क्रांति का जनक किसे जाना जाता है? डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन को। नेक्स्ट एक और क्वेश्चन पूछा गया था, इस क्वेश्चन में थोड़ी सी डिस्क्रिपेंसी थी, देख लीजिए यहाँ पर लिखा हुआ है discrepancy found in this question. Question था आपका, भारतीय रेलवे ने अपने जोन में कहाँ पर बायोडीजल लोकोमोटिव की शुरुआत की है? तो रेलवे ही ने इसका आंसर नहीं दे पाया है, इस क्वेश्चन में डिस्क्रिपेंसी थी, तो इस क्वेश्चन को सभी कैंडिडेट के लिए इग्नोर कर दिया गया था। नेक्स्ट हमारा कंप्यूटर से रिलेटेड, इनमें से कौन सा है जो कम दूरी की वायरलेस कनेक्टिविटी की सुविधा प्रदान करता है? कौन करता है? ब्लूटूथ करता है कम दूरी की। लास्ट क्वेश्चन है हमारा इस सेट का, फ्रांसीसी खोजकर्ता वास्को डी गामा पहली बार समुद्र के रास्ते भारत में कहाँ उतरा था? तो देखिए पहली बात तो ये है कि जो वास्को डी गामा था वो फ्रांसीसी ना होकर पुर्तगाली था। वो कहाँ उतरा था? वो उतरा था केरल के कालीकट में। तो यहाँ पर ऑप्शन में भी थोड़ी सी गड़बड़ी दी गई है, कालीकट में उतरा था, कप्पड़ में नहीं उतरा था, और ना ही वास्को डी गामा फ्रांसीसी था। तो ये थोड़ा सा क्वेश्चन गलत था क्योंकि वास्को डी गामा चौदह सौ अंठानवे में केरल के कालीकट में उतरा था, वहाँ के राजा जमोरन ने उसका भरपूर स्वागत किया था। तो फ्रेंड्स इस तरीके से हमने देखे इस सेट के gk के क्वेश्चन। I hope आपको काफ़ी पसंद आया होगा वीडियो। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर करिए। अब हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट सेट में, देखेंगे और भी पिछले सालों में पूछे गए क्वेश्चंस के आंसर्स। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, जिससे आने वाले वीडियोस का जो नोटिफिकेशन है वो आप तक पहुंच सके। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।